ये सबसे बड़ा है कि बहुत डिफिकल्ट एग्जाम है, मगर मैं आपको रियलिटी बोल रहा हूँ कि सबसे ईजी एग्जाम है।
हम्म। हम्म।
आपने जैसे पूछा आईएएस का भोकाल है ना, पावर, अगर ये करके के लिए आ रहे हैं आप तो मत आइए, क्योंकि ये इस सोच से तो आपकी एग्जाम नहीं निकलेगी।
हम्म। हम्म। अच्छा, यूपीएससी एग्जाम की रिस्क को एक बार समझा दो एस्पिरेंट्स को, नहीं निकलता है तो क्या रिस्क रहता है यूपीएससी एग्जाम की तैयारी में?
स्टडी को एंजॉय करना है, बर्डन नहीं बनाना है। जहाँ आपने यूपीएससी को बर्डन बनाया है वहाँ आप प्रॉब्लम आए।
हम्म। हम्म। कुछ आईएएस ऑफिसर्स ने रिजाइन किया है, कोई पढ़ाने में आ गया है, किसी ने करियर स्विच कर लिया है। जब आप तैयारी कर रहे हो तो तब आपका सपना होता है वो बनना, बनने के बाद कई सारे लोग रिजाइन कर देते हैं, उसके पीछे का रीजन आपको क्या लगता है? डार्क साइड में अगर आप आज देखेंगे तो जितने भी स्टूडेंट एरियाज इंडिया के अंदर है, चाहे वो आईटी के लिए हो, चाहे वो सिविल सर्विस के लिए हो, कोटा ले लीजिए, इंदौर ले लीजिए, दिल्ली ले लीजिए, इन सारे स्टूडेंट एरियाज के अंदर आप देखोगे डिप्रेशन के केसेस, मेंटल हेल्थ के केसेस और साथ साथ में सुसाइडल केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
हम्म, हम्म।
नमस्कार everyone, this is your host Ashish Namdev and welcome to Indian Aspirant Show. आज का ये पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है हर उस एस्पिरेंट के लिए जो किसी भी सिविल सर्विस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, चाहे वो स्टेट हो और स्पेशली यूपीएससी एग्जाम की। तो अगर आप कोई ऐसे व्यक्ति हो जो एक साल, दो साल या तीन साल में यूपीएससी को अटेम्प्ट करने वाले हो, तो प्लीज़ इस पॉडकास्ट को देखते हुए नोटपैड या पेन पेपर्स लेके ज़रूर बैठना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको यूपीएससी के बारे में सीखने को मिलेगी। आज के हमारे गेस्ट है हर्ष सर, जिनसे पर्सनली मैं पढ़ा हूँ जब मैं यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा था तब। साथ में इनका एक इंस्टीट्यूट है शक्ति इंस्टीट्यूट, जहाँ पे ये पढ़ाते हैं। तो इनके साथ बात करेंगे यूपीएससी की एकदम डिटेल्ड चर्चा। और इस पॉडकास्ट का नाम है रोड मैप टू यूपीएससी, जिसमें यूपीएससी के बारे में बिगनर से लेके एडवांस तक हर इन्फॉर्मेशन हम आपके सामने लेके आएंगे। Please welcome Harsh sir on Indian Aspirant Show. Sir, स्वागत है आपका।
थैंक यू आशीष।
कैसे हैं आप?
बस बढ़िया है, आप बताइए।
वंडरफुल सर, बहुत एक्साइटेड हूँ आपके साथ पॉडकास्ट करने के लिए, क्योंकि हमने पहले भी पॉडकास्ट किया था लेकिन कुछ रीजन से मैं उसको लाइव नहीं कर पाया था।
हाँ जी जी। हाँ
सबसे पहले सर, जितने भी एस्पिरेंट आज देख रहे हैं, अब मैं ये चाहता हूँ कि आज अगर कोई एक साल, दो साल या तीन साल में अटेम्प्ट देने वाला यूपीएससी का, तो उसको सब कुछ पता हो।
जी। हम्म। क्योंकि बेसिकली अगर सब कुछ पता होगा तो ही वो अच्छे से प्रिपरेशन कर पाएगा।
करेक्ट। और सर, ऐसा जो कि हम डिस्कस भी कर रहे थे कुछ दिनों पहले कि यार यूपीएससी में जितने भी मैक्सिमम जो एस्पिरेंट्स हैं वो इन्फ्लुएंस होके आते हैं, तो उनको नहीं पता, बेसिक अवेयरनेस नहीं है कि यूपीएससी एग्जाम क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले आप यूपीएससी एग्जाम के बारे में बता दीजिए, एग्जाम है क्या?
बेसिकली आप यूपीएससी के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आप यूपीएससी का आप देखते हैं कि आईएएस, आईपीएस, ठीक है ना।
हम्म।
बेसिकली आईपीएस आईएएस भी नहीं होता है, उसमें पूरी सेंट्रल लेवल की ए ग्रेड की पोस्ट होती है।
हम्म।
उसमें आपको Indian foreign service, revenue service, railway, coastal guard, सब कुछ होता है, तो है ना।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है।
पहला ये तो ये मिथ गलत है, केवल आईएएस है।
हम्म।
दूसरा, अगर आपको यूपीएससी को समझना है तो आपको डिटेल में समझना होगा पहले सिलेबस, है ना।
हम्म। ठीक है।
आप पावर और इससे नहीं जाएं, पहले ये सोचिए कि आपका सिलेबस क्या है, एग्ज़ाम कैसे क्लियर करनी है।
हम्म। हम्म।
तो फिर आप ये सोचिए कि इसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना।
ठीक है।
हमारा मिथ होता है कि बहुत, एक मिथ ये सबसे बड़ा है कि बहुत डिफिकल्ट एग्ज़ाम है, मगर मैं आपको रियलिटी बोल रहा हूँ कि सबसे ईजी एग्ज़ाम है, सबसे ईजी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कॉम्प्लिकेटेड यूपीएससी नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड हम हैं कि हम अधूरा नॉलेज लेके जाते हैं तो हमें समझ में आता ही नहीं है कि क्या पूछेंगे।
हम्म।
अगर, अगर उनको पूछना ही बहुत डिफिकल्ट है तो साइ-, वो साइंटिस्ट नहीं ले सकते थे, डायरेक्ट से कोई रिसर्च से उठा नहीं सकते थे।
हम्म।
उन्हें बंदा ऐसा चाहिए जो एवरेज हो।
हम्म।
और एक मिथ ये भी रहता है कि टॉपर होता है, जो स्कूल का टॉपर होता है, जो बच्चा बहुत पढ़ता है वो ही यूपीएससी निकलता है।
हम्म।
नहीं, वो ऐसे बच्चे निकालते हैं जो एक जनरल नॉलेज रखना चाहते हैं, एवरेज।
हम्म।
तो ये एक तरह से यूपीएससी है कि आपको 360 डिग्री का आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, क्योंकि आपको यहाँ से हर फील्ड में जा सकते हो, आप रेलवे में भी जा सकते हो, रेवेन्यू में भी जा सकते हो, आईएएस भी बन सकते हो, आईएफएस बन के इंटरनेशनल भी देखना है आपको।
हम्म।
और एक डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि अगर आप उससे कोई बात कर रहा है, अगर आपसे कोई साइंटिस्ट बात कर रहा है तो आपको उसके बारे में समझ में आया। जैसे वैक्सीन है तो वो आपको समझ में आना चाहिए, वैक्सीन बनानी नहीं है आपको।
हम्म।
डीआरडीओ में मिसाइल है तो डिफेंस में आपको बढ़िया मिसाइल नहीं बनानी, मगर मिसाइल कितनी टाइप की है, कैसा काम करती है, वो पता होना चाहिए।
Correct
तो ये सबसे बड़ा मिथ होता है, उसके क्लियर करना बेसिक
correct basics बेसिकली जनरल अवेयरनेस होना चाहिए।
बस।
हम्म।
और वो भी ऐसा क्लियर होना चाहिए, मगर उसमें क्या होता है, जनरल अवेयरनेस दो टाइप के होते हैं, एक ऊपर ऊपर ज्ञान और एक एक बेसिक ज्ञान, मतलब बिल्कुल कोर्स है, आपको हर चीज़ की भी इंफॉर्मेशन होना चाहिए।
हम्म। ठीक है। हम्म।
जैसे एक विंड घूम चल रही है, हवा चल रही है, उसका कारण भी पता होना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं कि मेरे को विंड सारी याद है, नाम याद है, मगर उसके कारण भी पता होना चाहिए।
ओके। हम्म।
तो मतलब हमारे एजुकेशन सिस्टम में क्या सिखाया जाता है, नंबरिंग, ठीक है ना, मतलब आपको नंबर लाना है तो, और माइंडसेट क्या होता है कि बस हमने ये याद कर लिया, मुझे पहाड़ वहाँ का पता है, वो बच्चा ब्रिलियंट है, ऐसा नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पूरा एजुकेशन से उल्टा हो जाता है, इसलिए ये डिफ़िकल्ट हो जाती है।
राइट।
इसके यहाँ पीछे आपको हर चीज़ के पीछे रीज़न चाहिए, मतलब आपको क्वेश्चन मार्क हर जगह लगाना पड़ेगा।
हम्म। चीज़ पे लगाना पड़ेगा। मतलब अगर मैं इसको आसान भाषा में समझूँ तो जो मैं समझ पाया हूँ general awareness plus analytical approach.
हम्म Analytic approach.
Right. एक ये होता है कि यूपीएससी की तैयारी क्यों किसी एस्पिरेंट को करना चाहिए। I know हर किसी का मोटिवेशन अलग होता है इस एग्जाम की तैयारी करने का, लेकिन यहाँ पे एक मेजोरिटी ऑफ बच्चे ये भी सोच के आते हैं कि आईएएस का भोकाल या आईएएस एंट्री, ये वीडियोस देख के भी लोग यूपीएससी को चूज़ करते हैं।
हम्म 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 हम्म
अगर मैं एथिकल ग्राउंड पे बात करूँ कि सही तरीका क्या है और किस एस्पिरेंट को यूपीएससी की तैयारी करनी चाहिए, तो उसके बारे में पहले बता दीजिए क्यों यूपीएससी की तैयारी किसी को करनी चाहिए।
हम्म। बेसिकली देखें, आपने जैसे पूछा आईएएस का भोकाल है ना, पावर, अगर ये करके नहीं आ रहे हैं आप तो मत आइए, क्योंकि ये इस सोच से तो आपकी एग्ज़ाम नहीं निकलेगी, क्योंकि एग्जामिनर पकड़ लेगा आपको, और यहाँ एथिक्स के पेपर भी होते हैं, और इस सोच से आपका मोटिवेशन नहीं रहता है, ठीक है, है ना।
हम्म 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 राइट, हाँ।
बेसिकली यूपीएससी सबको इसलिए करनी चाहिए, मैं तो ये कहता हूँ कि हर एक बेसिक इंसान को भी यूपीएससी करनी चाहिए, भले सिलेक्शन हो या ना हो, क्योंकि जो आपको नॉलेज की कमी हुई है, आपके ग्रेजुएशन टाइम पे आपको एनसीईआरटी पढ़ाई गई है, फिर भी आपको अपनी पता है क्लाइमेट चेंज क्या हो रहा है, लाइफ में इकोनॉमिक्स का रोल क्या है, मतलब अपकमिंग मतलब आउटकमिंग नहीं देखा हमने एजुकेशन का, बस हमने डिग्री ली है, नंबर कमाए।
हम्म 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 ठीक है। हम्म
मगर यहाँ आपको एक होता है ना कि ज्ञान प्राप्त होना, कि आप तपस्या कर रहे हो तो ज्ञान प्राप्त होता है, तो ये तपस्या है और यहाँ ज्ञान प्राप्त होता है।
हम्म
यहाँ ऐसा लगने लग जाता है ये प्रिपरेशन करने के बाद कि मैं एक इंसान हूँ और मैं यहाँ ऐसे ही नहीं आया हूँ और मुझे सब चीज़ की समझ है।
हम्म
तो बेसिकली मेरे को तो लगता है कि अगर कोई आईएएस भी नहीं बनना चाहता है तो भी उसको यूपीएससी का एक बार कोर्स तो करना चाहिए।
हम्म करना चाहिए।
उसको पूरी अवेयरनेस हो जाती है, पूरी आपको पूरी दुनिया की।
हम्म। हम्म।
जैसे आप स्टॉक मार्केट भी कर रहे हैं तो आपको भी यूपीएससी का सिलेबस हेल्प करेगा।
हम्म।
आप एग्रीकल्चर भी कर रहे हैं तो हेल्प करेगा, बिजनेस भी कर रहे हैं तो भी हेल्प करेगा, क्योंकि आपको स्टॉक मार्केट में इंटरनेशनल क्या हो रहा है, रशिया ईरान का वार हो रहा है, आपका क्या क्या कंडीशन चल रही है, उससे अप डाउन क्या हो रहा है, गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब ये इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है कि आप कोई से भी टॉपिक पे, कोई से भी बिजनेस में आपका इसका यूज़ हो सकता है। ये मत सोचिए कि आप आईएएस नहीं बने तो आपको फेल हो गए।
हम्म।
आप कोई से भी फील्ड में जाओगे आप सबसे बेटर परफॉर्मेंस करोगे, ठीक है।
हम्म।
फिर इसका एक और है कि बच्चा क्या होता है, मिसगाइड क्या होता है, इन्फ्लुएंस से, पावर से, इससे, उससे क्या होता है, बच्चा केवल उसी बारे में सोचता है, है ना, केवल ये नहीं सोचता है कि प्रॉब्लम, समस्या नहीं समझता।
करेक्ट। हम्म।
आपको इथिकली एक होता है सिंपैथी और एक होता है एम्पैथी।
हम्म।
किसी को मैंने गरीब को देखा तो हमको सिंपैथी है उससे, सिंपैथी वाला इंसान नहीं निकाल सकता यहाँ, एम्पैथी वाला, उसके दुख को समझो, उस जगह मैं होता तो क्या करता, उसके साथ क्या हो रहा है।
हम्म। राइट।
जो बच्चा एम्पैथी रखना चालू कर देता है, इसका मतलब आप क्या हो गया, हर प्रॉब्लम को रिलेट करोगे और उसका सोल्यूशन ढूंढोगे। और यूपीएससी डायरेक्ट प्रॉब्लम का ही सोल्यूशन मांगती है, आपको बस यहाँ एम्पैथी होना है।
राइट। हम्म।
ये होता है इन्फ्लुएंस आप हो रहे हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
करेक्ट। हम्म।
जो असली एस्पिरेंट होता है वो एम्पैथिकल होता है, जो चाहता है कि क्या हो रहा है प्रॉब्लम, अगर एग्रीकल्चर के साथ गलत हो रहा है, इतनी हंगर इंडेक्स बढ़ रहा है, तो उसका सोल्यूशन ढूंढेगा वो।
हम्म। हम्म। राइट।
अगर आप एम्पैथिक हो ही नहीं तो आप सोल्यूशन नहीं ढूंढोगे। तो आपको बस इस दुनिया की सोल्यूशन ढूंढना है समस्या की। और यूपीएससी वही करता है जो सदियों से प्रॉब्लम चल रही है उसको आपको सात मिनट में लिखने को बोलता है।
हम्म।
आपको पता है इन्वायरमेंट प्रॉब्लम चल रही है, उसको भी सात मिनट में बोलेगा।
हम्म।
इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं उसको भी बोलेगा।
हम्म।
तो बस उसी को फोकस करना है आपको।
राइट। यूपीएससी एग्जाम फॉर्मेट की बात करते हैं। अ, अगर कोई बिगनर जो इस वीडियो को देख रहा है, सबसे पहले हम उस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं कि यूपीएससी का पूरा एग्जाम फॉर्मेट समझा दीजिए, एग्जाम कैसे होती है, क्या प्रोसीजर होता है, कितने पेपर्स होते हैं, कितने दिन में होता है, इस पूरी प्रोसेस को आप समझा दीजिए।
हम्म हम्म हम्म। देख लिया, बेसिकली आप यूपीएससी का फॉर्म सबमिट करते हैं तो आपके तीन स्टेज होते हैं। पहला होता है प्री, फिर होता है मेंस, फिर इंटरव्यू होता है।
हम्म। ठीक है।
बच्चा सबसे ज़्यादा इंटरव्यू से इन्फ्लुएंस होता है, है ना, मगर मेन सबसे होता है प्री और मेंस।
हम्म।
तो प्री में आपके दो पेपर होते हैं, जो होता है आपका जीएस का, जनरल अवेयरनेस का, और एक होता है सी सेट का।
हम्म।
मैं मानता हूँ ये सबसे डिफिकल्ट पेपर होता है पूरी यूपीएससी जनरली में।
हम्म।
सबसे डिफिकल्ट कोई होता है तो प्री।
ओके, क्यों मानते हो आप ऐसा?
प्री इसलिए मानते हैं क्योंकि प्री में क्या होता है, एक पॉइंट पे पूछा जाता है।
हम्म।
आपके चार पॉइंट है और एक ही पॉइंट पर आपके से क्वेश्चन आता है और उसका इतना एनालिटिक आता है कि आपकी अगर प्रैक्टिस नहीं है तो वहाँ थोड़ा बहुत किस्मत का भी साथ लगता है।
हम्म।
जैसे आपने इस बार प्री देखा, आपने सेवेंटी फाइव कट ऑफ गया, जनरल का, और आपने एससी का देखा सेवन फिफ्टी नाइन गया और एसटी का फोर्टी सेवन गया, तो उसके टफनेस को वो बता रहा है।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
क्योंकि एक तो वो जनरल स्टडी में पॉइंट पे पूछता है, आपने दस पॉइंट पढ़े, अगर आप वहाँ घबरा गए, कूल डाउन नहीं हो, तो वो पॉइंट मिस हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरे को लगता है सबसे गेम चेंजर प्री होता है।
गॉट इट। ठीक है।
और फिर होता है आपका मेंस।
ठीक है।
मेंस अगर जो एस्पिरेंट अच्छे से मेहनत करता है, हार्ड वर्कर होए, तो उसके लिए बहुत ईजी हो जाता है, है ना।
हम्म। ठीक है।
उसमें क्या होता है, प्रेडिक्टेशन हो जाता है कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
हम्म।
मैं आपको भी बताया कि मैंने चार पाँच साल से हम प्रेडिक्ट कर लेते हैं।
ठीक है।
प्रेडिक्ट करना इसलिए भी हो जाता है कि जो प्रॉब्लम हो रही है उसी पे वो क्वेश्चन पूछेगा।
हम्म। हम्म।
मगर यहाँ सबसे बड़ा चैलेंज होता है राइटिंग का। अगर जिसने राइटिंग नहीं करी है तो उसको बहुत दिक्कत होती है।
हम्म।
आपने अभी देखा है जो नेक्स्ट ईयर का टाइम टेबल आया है हमारा, उसमें थ्री मंथ का गैप रखा है प्री और मेंस का।
हम्म।
मतलब दिन पे दिन यूपीएससी मेंस को डिफिकल्ट बनाने उसका टाइम पीरियड को कम कर रही है।
हाँ।
तो आपकी अगर प्रिपरेशन शुरू से राइटिंग प्रैक्टिस अच्छी है और आप अच्छे से लिख सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो, तो फिर ये यहाँ से प्रॉब्लम नहीं होती है।
हम्म।
और इसमें चांसेस क्या होता है कि आपने दस पॉइंट याद रखे हैं, सात पॉइंट भी याद रह गए, नंबर तो मिल ही जाएंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है।
थर्ड में
पहले आप मेंस में कितने पेपर होते हैं और कितने दिन का टाइम मिलता है वो बता दीजिए।
मेंस में, हाँ मेंस में पेपर होते हैं आपके पांच तो पेपर आपके फिक्स हैं जो आपका जीएस लेवल के होते हैं।
हम्म।
फिर दो पेपर आपके क्वालिफाई पेपर होते हैं, एक होता है आपका इंग्लिश का या फिर आपकी रीजनल लैंग्वेज का, है ना, रीजनल लैंग्वेज तो क्वालिफाई होता है।
ठीक है। हम्म।
पहले पेपर पर जो पांच होते हैं उसमें से पहला होता है एक एसे का, जो वो गेम चेंजर होता है, क्योंकि बारह साढ़े बारह सौ वर्ड आपको दो एसे लिखने पड़ते हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म।
फिर फर्स्ट पेपर एक और होता है, सेकंड पेपर होता है आपका जनरल स्टडीज़ का, जिसमें History, ज्योग्राफी और सोसाइटी रहता है।
ठीक है।
अब थर्ड पेपर होता है आपका पॉलिटी जनरल अवेयरनेस का, ठीक है ना, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन, इंटरनेशनल और ये पूरा का पूरा पेपर Current Affairs से आता है, ठीक है।
हम्म। ओके।
ये इसमें Current Affair रोल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें गवर्नेंस, सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रही है, पार्लियामेंट क्या कर रहा है, इंटरनेशनल में क्या चल रहा है, गवर्नमेंट की स्कीम क्या है, ये पूरा करंट बेस है, कोर प्लस करंट को मिला के ही कवर किया जाता है।
हम्म। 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 ठीक है।
फिर थर्ड पेपर आता है आपका इकोनॉमिक्स का, है ना, इन्वायरमेंट का, डिजास्टर मैनेजमेंट का, तो ये भी पेपर पूरा करंट से आता है।
ठीक है। हम्म।
तो मतलब ये दो पेपर करंट पे बहुत ज़्यादा रोल देते हैं।
ठीक है। हम्म।
फिर फिफ्थ पेपर होता है आपका इथिक्स।
ओके।
इथिक्स में क्या है कि आशीष आता है तो आ गया, नहीं आता है तो नहीं आया, है ना।
हम्म। ओके।
इसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है आपको। अगर इथिक्स है तो आपको यहाँ क्या करना है, किसी को समझाना नहीं है, राइट रिटर्न करके समझाना है कि आपकी वैल्यूज़ क्या है।
हम्म। राइट।
तो दो स्कोरिंग बहुत होते हैं, एक तो आपका एसे पेपर और इथिक्स पेपर आपकी रैंक बनाने में बड़ा हेल्प करता है।
हम्म। ओके। हम्म।
फिर आपका आगे आप क्वालिफाई पेपर हो गए, फिर आपके ऑप्शनल पेपर होते हैं, है ना।
हम्म। ठीक है।
ऑप्शनल पेपर में भी दो होते हैं, उसमें मास्टर डिग्री लेवल का पूछते हैं, तो ऑप्शनल अगर आप चूज़ करते हो तो उससे भी रैंक में फ़र्क पड़ता है। ये सारे पेपर हैं, मगर एक डिफ़िकल्टी और है यहाँ।
हम्म। ठीक है।
एक सबसे बड़ी डिफ़िकल्टी यहाँ है कि एक दिन में दो पेपर होते हैं,
हम्म। हम्म।
एक दिन में दो पेपर होते हैं और उसमें गैप नहीं मिलती है।
Same day.
केवल ऑप्शनल में आजकल एक दिन की गैप देने लग गए, उसके बाद ऑप्शनल पेपर हो जाता है।
ठीक है।
तो इसका मतलब आपका सात पेपर कंटिन्यू चलेंगे।
ठीक है। ठीक है।
और उसमें भी क्या होता है, तीन घंटे का पेपर होता है और दो घंटे की गैप के बाद फिर से पेपर हो जाता है।
हम्म।
आप उधर प्रीलिम्स में देखेंगे तीन घंटे की गैप मिलती है और यहाँ कितने घंटे की गैप मिलती है?
हम्म। राइट। हम्म।
दो घंटे की। इसका आप समझ रहे हो कि आधा घंटा तो आपको बाहर निकलने में लगेगा, फिर एक घंटे आप कुछ खाओगे, है ना, फिर आधा घंटा पहले आप जाओगे तो फिर से एग्जाम।
करेक्ट। हम्म। करेक्ट।
इसका कारण मैं बता देता हूँ, ये चीज़ क्यों रखी उनने, वो आपके दिमाग में प्रेशर डालना चाहते हैं जिससे आपकी रियलिटी बाहर आए।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
मतलब वो यूपीएससी ये चाहती है कि आप कौन हो, रियल हो, इसलिए रियल बनने की कोशिश करो, यूपीएससी की तरह अपना नेचर चेंज करो कि आप सोचो कि मैं फेक कर लूँगा, नहीं करूँगा, जब प्रेशर आएगा तो आप रियलिटी आ ही जाएगी।
हम्म। हम्म। खुद हो गया।
तो उसका प्लान ही यही होता है कि जानबूझ के बच्चों को इतना प्रेशर दिया जाए कि चार पाँच हज़ार वर्ड अभी लिखाया जाए, फिर दो घंटे के बाद फिर चार पाँच हज़ार वर्ड लिखा जाए, फिर कल फिर लिखा जाए। और हमारी क्या तैयारी होती है, बोर्ड की एग्ज़ाम हुई थी, कोई भी कॉलेज की एग्ज़ाम है, एक पेपर हुआ, फिर उस पेपर के बीच में रिवीजन करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ रिवीजन वाला बन काम नहीं चलता है।
करेक्ट। हम्म।
तो यहाँ आपको होता है कि आपके अंदर जो है वो आपको वहाँ लिखना है।
करेक्ट।
तो ये डिफ़िकल्ट है। इसका मतलब आपको ओरिजिनल बनना पड़ेगा, कुछ चीज़ याद नहीं रख सकते हो आप, केवल रिवीजन के भरोसे नहीं रह सकते हो।
हम्म। हम्म।
मतलब आपके अंदर इनहेल होनी चाहिए कि मेरे से कभी भी रात में कोई कुछ पूछे तो मैं जवाब दे दूँगा। और यही तो आईएएस का काम है।
हम्म।
पाँच मिनट में उसकी एजुकेशन की मीटिंग होती है, दो मिनट में उसकी हेल्थ की मीटिंग होती है, कभी सीएम साहब ने बुला लिया तो वो क्या ये देखने जाएगा कि मैं पीछे से रिवीजन करके आता हूँ सर, फाइल को देख के आता हूँ, फिर मैं जवाब दूंगा।
हम्म। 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 करेक्ट।
तो मतलब आप समझ रहे हो ना, वो बंदा ऐसे ही चाहता है कि वो तुरंत जवाब दे और सही जवाब दे।
हम्म। जवाब देगा। हम्म।
तो आपकी प्रिपरेशन पे ही ये फोकस हो जाता है।
Got it. हम्म।
फिर आपका आता है ऑप्शनल।
हाँ।
ऑप्शनल पे ये होता है कि आपकी तैयारी कैसी है, किस बेस पे। बच्चे ऑप्शनल पे भी चूज़ में बहुत गलती कर देते हैं।
ठीक है। हम्म।
ऑप्शनल में क्या करते हैं, वो ये सोचते हैं जहाँ ज़्यादा नंबर आ रहे हैं वो ऑप्शनल ले लेते हैं।
हम्म।
इस बार सोशोलॉजी ने अच्छा करा है, सोशोलॉजी ने भी अच्छा करा है, तो अब सोशोलॉजी ले।
हम्म। करंट में।
इससे दो साल से एंथ्रोपोलॉजी अच्छा कर रहा था, उससे पहले पॉलिटिकल साइंस कर रहा था, और पाँच छः साल पहले आप देखोगे तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा कर रहा था।
राइट। हाँ। हम्म।
तो एक चाल चलती है, नहीं ये नहीं करना चाहिए।
हम्म।
आपको किस में इंटरेस्ट है वो चूज़ करो, और आप इंटरेस्ट के साथ साथ राइटिंग किसको ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो।
हम्म, वो चूज़ करो। हम्म।
वहाँ आपसे वन टू वर्ड आप जैसे मेरे से क्वेश्चन कर रहे हो तो मैं आपको समझा रहा हूँ, वहाँ ऐसे नहीं होगा।
गॉट it. हम्म।
वहाँ कैसे होगा, आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा।
लिखना पड़ेगा।
तो आप समझ रहे हो, मेरे लिए तो की सक्सेस क्या है, राइटिंग।
हम्म।
अगर जिस बंदे ने राइटिंग कर ली तो उसका यह इंटरव्यू कॉल तो आ जाएगा। जिसने पेपर कंप्लीट कर लेता है यूपीएससी के बीस के बीस क्वेश्चन कर लेता है, उसका इंटरव्यू कॉल तो आता है।
हम्म। ओके। हम्म।
रैंक ना आए और इंटरव्यू कॉल आ जाता है, जिससे अपन को पता लग जाता है कि कहाँ नंबर हमारे ख़राब है।
राइट। हम्म।
फिर आता है अपना इंटरव्यू।
ठीक है।
इंटरव्यू में सबका बहुत ज़्यादा मिथ होता है। इंटरव्यू में क्या होता है कि वो हमसे नॉलेज के क्वेश्चन पूछेंगे, वो पूछेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। उन्हें पता है कि अगर मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूँ और आप आए हैं यूपीएससी का, मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूँ, मुझे अच्छे से पता है मेरे से ज़्यादा नॉलेज आपको है।
हम्म।
हम्म।
मैं इतना अपग्रेड नहीं रही हूँ, मगर आप एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप बहुत अपग्रेड भी रहे हैं।
ठीक है। हम्म। अपग्रेडेड हो। हम्म।
और दूसरा, आप मेंस निकाल के मेरे पास आए हैं, है ना, तो मैं आपको और कुछ नहीं चेक करता हूँ।
राइट। हम्म।
इंटरव्यू में टेम्परामेंट चेक करते हैं, आप फेक तो नहीं है, आप सिचुएशन से घबराते तो नहीं है, है ना, और आपको, आपने केवल नॉलेज ही पढ़ा कि कुछ आपको अब दूसरी अवेयरनेस भी है, है ना।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो पूरा सेवेंटी परसेंट इंटरव्यू डेफ में होता है, डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म से होता है।
Form. हम्म।
उसमें डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म में क्या होता है, आपने स्कूलिंग कहाँ से करी, आपने क्रिश्चियनिटी स्कूल से करी हो तो क्रिश्चियनिटी स्कूल के कृष्ण तो उसके कल्चर के बारे में पूछ लेंगे।
हम्म। ठीक है।
अब आप, आप बोलोगे कि मैं छिंदवाड़ा का हूँ तो आपको छिंदवाड़ा की ट्राइब के बारे में पूछ लेंगे।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
आप, आप बोलोगे कि मैं आगरा का हूँ तो फिर वो ताजमहल के आर्किटेक्चर के उसके बारे में पूछ लेंगे। तो आपकी प्लेस, आपका ग्रेजुएशन और आपका क्या ग्रेजुएशन किस पे हुआ उस पर पूछ लेंगे।
ठीक है। हम्म।
अब जैसे मेरा एक फ्रेंड, हमारा एक स्टूडेंट था, तो वो जब जा रहा था वो मैकेनिकल इंजीनियर था, तो मैंने बोला था उसको भारत स्टिक सिक्स के बारे में पूछेंगे, नाइन उन्नीस का जब इंटरव्यू दिया था तो उसी से वही क्वेश्चन आया, क्योंकि मैकेनिकल इंजीनियर है।
ठीक है। ठीक है। हम्म। ठीक है।
एक सिविल इंजीनियर था तो उससे नेपाल का डैम बन रहा था उसके बारे में पूछ लिया।
हम्म।
तो आपके प्रोफेशन पे होता है। फिर दूसरा घेरते हैं वो दो टॉपिक पे, एक हॉबी और एक आपका वो क्या आपने चूज़ क्या किया है, है ना, आपने कैडेट कौन सा चूज़ किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी-कभी आप अगर आईपीएस डाल देते हो, कुछ होते हैं बच्चे जो पहले आईपीएस डालते हैं तो वो उनका टारगेट वहाँ आ जाता है, वाई आईपीएस, मतलब आपको अब आईपीएस ही क्यों चाहिए, है ना।
हम्म। करेक्ट। हम्म। राइट।
अगर आपने नॉर्मल चल रहे हैं मगर उसमें से कुछ अलग कर दिया है तो वो आपसे वो क्वेश्चन पूछेंगे।
Got it. हम्म। हम्म।
तो पूरा का डेफ आप पे होता है।
ओके।
फिर दूसरा होता है आपकी हॉबी, अगर हॉबी में आपने फेक कर दिया वहाँ भी आपकी बैंड पकड़ लेंगे।
हम्म। ठीक है। हम्म। पकड़ जाओगे।
मतलब मेरा कहने का मतलब है कि आप फेक मत होना, बस क्वेश्चन आ रहे हैं या ना आ रहे हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
बहुत सारे स्टूडेंट हैं नो नो बोल के आए हैं कि सर नहीं पता मुझे, इसके बारे में नॉलेज नहीं है, फिर भी उनका नंबर बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म।
मतलब आपका अपीयरेंस इंपॉर्टेंट है, है ना।
ठीक है।
हर बात हमें याद नहीं रह सकती, उन्हें भी पता है, तो आपको क्लियर करके बोलना है।
हम्म।
मतलब आपके इसमें डीप थॉट रहता है कि आपके अंदर क्लियरिटी है कि नहीं है।
हम्म।
अगर आप फेक करना चालू कर दोगे दिक्कत हो गई। तो ये तो हो गया आपका डेफ, है ना।
ठीक है।
डेफ के बाद आता है आपको देते हैं ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन।
ठीक है।
हाँ, अब जैसे राहुल गांधी मोदी जी चल रहे हैं, आप इधर भी नहीं बोल सकते, हम उधर भी नहीं बोल सकते हैं, तो उस ओपिनियन में बोल देंगे जो बहुत सेंसिटिव होता है।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
राम मंदिर के बारे में पूछ लेंगे, आपको क्या लगता है राम मंदिर बनाने से ये हुआ, तो उस पर मेरे को लगता है ओपिनियन बेस पे बैलेंस आंसर देना चाहिए ना, हाँ सेंट्रलाइज्ड होके ना राइटिस्ट होना चाहिए ना बिल्कुल लेफ्टिस्ट होना चाहिए।
हम्म। हम्म। सेंट्रलिस्ट हो गए।
मतलब आपको बैलेंस दे के जाना है, क्योंकि आपको पास समझ में नहीं आता है कि जो पैनल है उसका माइंडसेट क्या है।
हम्म। राइट।
तो मैं तो कहता हूँ कि उसको बैलेंस ओपिनियन से वो देखना चाहते हैं कि इस कंडीशन में फंसने के बाद आईएएस कैसे हैंडल करता है, जनता के साथ भी यही होता है।
हम्म। हम्म।
तो वो ओपिनियन से दिख जाता है कि हाँ सिचुएशन को कंट्रोल करने लायक तो है, और वो नर्वस करना स्टार्ट कर देते हैं।
करेक्ट। है बंदा। हम्म।
मतलब इधर से क्वेश्चन होगा उधर से क्वेश्चन होगा, तो नर्वस नहीं होना है आपको, है ना।
राइट।
नर्वसनेस इसलिए है क्योंकि उन्हें पता है कि आप जॉब में जाएंगे तो आपको बड़े-बड़े नेताओं से भी पाला पड़ेगा, समाज से भी पाला पड़ेगा, तो नर्वस नहीं होना है।
हम्म। हम्म।
वहाँ नर्वस के नंबर सबसे ज़्यादा
करेक्ट।
करते हैं। ये हो गया आपका डेफ, ये हो गया अपना ओपिनियन, और फिर आता है क्वेश्चन करंट अफेयर पे।
हम्म। ओके।
हम्म, करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इस योजना से क्या हुआ, इसराइल और ईरान के वॉर से आपको क्या समझ रहे हो, ठीक है ना, रशिया यूक्रेन वॉर से क्या इम्पैक्ट हो रहा है, अब इस प्रोजेक्ट 75 आया है सबमरीन में, उसका क्या चल रहा है, इन्वायरमेंट से रिलेटेड पूछ लें तो वो ईजी होता है मुझे लगता है करंट अफेयर का, क्योंकि जो मेंस से इतना करके आया उसके लिए वो डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं होता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। नहीं होता। करेक्ट।
बस उसको ओपिनियन बेस में दिक्कत आती है, और उसको अगर वो अपनी डेफ की अच्छे से प्रैक्टिस कर ले, अगर अच्छे मेंटर से मिल ले। अब क्या होता है कि आप जैसे कहते हैं ना इंटरव्यू करने जा रहे हैं हम प्रिपरेशन, डेफ तो आपने खुद ने भरा है,
हम्म करेक्ट।
डेफ ने तो आपने पहले ही भर लिया है, तो फिर क्वेश्चन कैसे बनेंगे?
राइट।
रियल प्रिपरेशन होती है जब प्री निकलता है तो डेफ आपको वह मेंटर से भर सबमिट करवाना चाहिए, क्योंकि वो मेंटर उससे पहले ही रिलेटेड बना के क्वेश्चन तैयार करता है।
डाल देता है। हम्म।
क्योंकि इसलिए आपको जब भी डेफ भरें तो आपका कोई बड़ा मेंटर हो, कोई आईएएस हो, उससे पहले कंसर्न करें, क्योंकि जो एक बार सबमिट हो जाएगा फिर वहाँ दिक्कत आएगी।
हम्म। हम्म। चेंज
जैसे आपने कुछ हॉबी लिख दी, मैं आपको चेंज नहीं कर सकता, आपने फेक में लिख दी, मैं बोल दूँगा इतने क्वेश्चन, मगर आप वहाँ बोल नहीं पाओगे।
हम्म। करेक्ट है।
आप जैसे आप ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं, आपका इंटरेस्ट है, तो मैं बोलूँगा कि आपका है, तो इस पर आपसे कितने भी सवाल पूछ सकते हैं, वो कैमरे के बारे में पूछ सकते हैं, आपकी लाइटिंग के बारे में पूछ सकते हैं, माइक के बारे में, आपकी हॉबी है, आप उसको जान रहे हैं।
करेक्ट।
तो डेफ किसी मेंटर से करवाना चाहिए, और मुझे लगता है वो ईजी होता है, इतना इंटरव्यू के बारे में नहीं पूछना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आपको सबसे ज़्यादा फोकस प्री और मेंस में होना आता है, ऑटोमेटिक आप वहाँ तक जाओगे, इंटरव्यू का ज्ञान ऑटोमेटिक आपके अंदर आ जाएगा।
ठीक है। हम्म। नाइस। एक बार तीनों का एग्जाम के मार्क्स आप समझा लीजिए, प्रीलिम्स कितने मार्क्स का होता है, मेंस और इंटरव्यू कितने मार्क्स के होते हैं?
हम्म बेसिकली आप देख रहे हैं तो आप जो देख रहे हैं पेपर प्रीलिम्स 200 मार्क्स का होता है, और आप कट ऑफ देख ही रहे हैं, सी सेट क्वालिफायर रहता है आपका, ठीक है ना।
ठीक है। हम्म।
तो 200 मार्क्स में से ये है कि एक पेपर कैसा डिफिकल्ट आता है उसे कट ऑफ फैक्चुलेट करता है, ठीक है ना।
ठीक है।
तो उस पर आप अभी से मैं जजमेंट नहीं दे सकता हूँ कितना कट ऑफ जाएगा क्या, वो पेपर पे ही पता लगता है, है ना।
हम्म। ठीक है।
अब इस साल हमने देखा है कि सबसे कम History का सबसे कम कट ऑफ चला गया यूपीएससी का, और कभी कभी बहुत भी चल जाता है, ठीक है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म।
मगर ये है फिफ्टी परसेंट अबाउ कट ऑफ नहीं जाता है, है ना।
नहीं जाएगा। हम्म।
फिर उधर होते हैं जो भी आपके पेपर हैं टू फिफ्टी मार्क के होते हैं, सारे पेपर कितने होते हैं टू फिफ्टी मार्क के।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो ये सारे आपके two fifty, two fifty seven paper हैं जो आपके पांच पेपर ये हैं, तो आपके कितने हो गए टू फिफ्टी से ये, हाँ तो हाँ पाँच सौ पचास।
ठीक है। हम्म। हम्म। साढ़े बारह, बारह सौ पचास।
और फिर आपके ऑप्शनल के भी होते हैं टू फिफ्टी के, पाँच सौ का वो पेपर होता है।
ओके।
और जो दो पेपर होते हैं इंग्लिश और History और आपकी रीजनल लैंग्वेज, रीजनल लैंग्वेज का मतलब है आप कन्नड़ भी ले सकते हो, जो आपका मन करे, ठीक है ना, जो शेड्यूल के अंदर होनी चाहिए पहली बात, हाँ एट शेड्यूल के अंदर मेंशन होनी चाहिए, वही वाली लैंग्वेज को आप यूज़ कर सकते हो, तो वो उसका क्वालिफाई रहता है।
हम्म। ठीक है। एट्थ शेड्यूल के अंदर। कर सकते हो, ठीक है।
मेंस के जो आपका नंबर है मार्क्स है सत्रह सौ पचास हैं, ढाई सौ ढाई सौ नंबर के सारे आपके सात पेपर होते हैं, है ना, पाँच आपके जीएस के होते हैं और दो आपके ऑप्शनल के होते हैं, ठीक है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। ओके। हम्म।
उस सत्रह सौ पचास में से आपने देखा होगा जो फर्स्ट रैंक आया उसको एट नाइन्टी नाइन आया, मतलब आठ सौ निन्यानवे जो अभी इस बार आया।
हम्म। रिसेंट वाला। हम्म।
तो मतलब आप समझ रहे हैं कि कितने कम नंबर आए हैं।
हम्म।
तो आप ये घबराए मत करें क्योंकि जो भी नंबर देते हैं हाफ नंबर्स में देते हैं, फर्स्ट रैंक को इतने कम नंबर आए हैं, ठीक है।
ठीक है।
तो ये हो गया आपका मेंस। अब आपका आता आपका इंटरव्यू, तो उसमें आता है टू फिफ्टी मार्क का इंटरव्यू होता है।
ठीक है।
तो इंटरव्यू में बेसिकली क्या होता है, आप ज़्यादा सोचिए मत उस पर, केवल चालीस पचास मार्क का डिफरेंस होता है, मगर वो चालीस पचास रैंक को ऊपर नीचे करने में काफ़ी होते हैं, है ना, बहुत रैंक के ऊपर।
ठीक है। हम्म। हम्म। राइट।
मगर मेरा जो फर्स्ट अटेम्प्ट रहता है ना बच्चों को, तो उसको तो इसके बारे में ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, उसे तो पहले रैंक के अंदर आना चाहिए।
हम्म।
आपने फर्स्ट अटेम्प्ट को भी देखा है जो अभी आपके बने हैं, पहले वो आईपीएस थे, हाँ, आदित्य श्रीवास्तव सर क्या थे, आईपीएस थे, अब क्या हो गए वो आईएएस हो गए।
हाँ। आदित्य श्रीवास्तव का। हम्म। हम्म। हम्म, आई ए एस हो गया।
तो पहले फर्स्ट अटेम्प्ट वालों को रैंक में जाना चाहिए, उसको इंटरव्यू के बारे में नहीं सोचना चाहिए। जब आपका सिलेक्शन हो जाए तो फिर आपको इंटरव्यू के बारे में सोचना चाहिए कि कहाँ हमारी गलती हो रही है और किस तरह से इंटरव्यू पे प्रिपरेशन करना है।
हम्म। हम्म।
तो इंटरव्यू का तो मैंने आपको बताया है कि जो डेफ होता है और जो आपकी हॉबी हो वो आप, अगली बार आपको गाइडेंस मिल जाता है तो ऑटोमेटिक इंप्रूव इंप्रूव हो जाता है।
ठीक है। हम्म। हो जाता है। हाँ जी, वेरी नाइस। यूपीएससी अगर कोई एस्पिरेंट आज तैयारी करता है और 2024 या 25 को अटेम्प्ट करने वाला है, तो उसको अपनी किस अप्रोच से प्रिपरेशन करना चाहिए?
हम्म। बेसिकली अगर जैसे आज आप देख रहे हैं कि यूपीएससी का जो बच्चा भी नया आया है, आपको मालूम है तेईस चौबीस में करना है, तो पहले वो क्या होता है, अभी सोशल मीडिया के कंटेंट से इन्फ्लुएंस है, है ना, जो नॉर्मल वाला जैसे आप, आप दे रहे हैं तो आप डिटेल कंटेंट दे रहे हैं, डिटेल कंटेंट के बारे में कोई बात ही नहीं करता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है।
तो पहले उसको ऐसे ब्रॉडकास्ट देखना चाहिए जो डिटेल कंटेंट के हों, मेरा तो यही मानना है, है ना।
ठीक है।
आपको रील पाँच मिनट वाला कभी नहीं देखना चाहिए, बड़े कंटेंट जो जिसमें आपको समझाए पहले वो, वो देखिए, फिर उसके बाद उसको देखना चाहिए सिलेबस, ठीक है, सिलेबस देखना चाहिए।
हम्म। ठीक है। ओके। हम्म।
सिलेबस देखने के बाद उससे मैं कह रहा हूँ कि इंटर जब होना चाहिए तो उसके लिए एक महीने का टाइम लेना चाहिए।
ओके।
हाँ, पहले यूपीएससी के अंदर जाना है नहीं है जाना है, उसका पहले उसको एक महीने एक एकांत में लेकर टाइम लेना चाहिए।
हम्म। हम्म। ठीक है।
उसके सारे पॉइंट्स और कॉन्स निकालने चाहिए कि इसके नेगेटिव इंपैक्ट कितने होंगे, पॉजिटिव इंपैक्ट कितने होंगे।
हम्म।
जो वो नेगेटिव इंपैक्ट निकालता है उसको वो लगता है कि वो बेयर कर सकता है, मतलब उसको सहन सकता है, तो उसे फिर उतर जाना चाहिए, है ना।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उसको जाने से पहले ये भी देखना चाहिए, उसका टेस्ट भी लेना चाहिए कि वो एक महीने में पाँच पेन जो आपके दस दस रुपये के पहले पेन है वो रिफिल ख़त्म कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है।
हम्म। हम्म।
अगर उसने वो दस पेन अगर वो राइटिंग करता है, कुछ भी लिखता है, मैं कह रहा हूँ नॉलेज नहीं, कुछ भी लिखो, आप पोएट्री लिखो या स्टोरी राइटर हो या कुछ भी हो, आप पेन चलाना आना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
जैसे आपका पेन चलाना आना गया तो आप यूपीएससी के लिए रेडी हैं।
हम्म, मतलब वार्म अप उसका हो जाए।
आप हाँ, वार्म अप हो गया, एक तो मेंटल स्ट्रांग हो गए आप, क्योंकि आपने नेगेटिव पॉइंट भी देख लिया।
हम्म।
क्या होता है कि बच्चा एकदम से कूद जाता है, फिर उसको बाद में नेगेटिव पॉइंट आते हैं, फिर वो डीमोटिवेट होता है।
हम्म। हम्म।
आपने यहाँ पहले से ही नेगेटिव पॉइंट देख लिया और आपको इतने डिटेल ब्रॉडकास्ट में आपको नेगेटिव पॉइंट भी मिल जाते हैं और पॉजिटिव, दुनिया बस पॉजिटिव दिखाती है, मगर ये लॉन्ग ब्रॉडकास्ट आपको नेगेटिव दिखाता है।
करेक्ट। हम्म, हम्म,
तो मेरे हिसाब से ब्रॉडकास्ट लॉन्ग ही होना चाहिए।
तो उसमें नेगेटिव आप देख लो कि आप उसको बेयर कर सकते हो।
ठीक है।
अगर वो बेयर कर लेता है तो फिर वो मेंटली स्ट्रांग हो गया, मतलब अब वो बीच में से बाहर नहीं आएगा।
हम्म। नहीं होगा।
फिर उसने पांच पेन चला लिए तो उसका ये हो गया कि वो राइटिंग से भी घबराता नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो वो बंदा, मतलब मेरा कहना है कि फिफ्टी परसेंट उसका सिलेक्शन हो गया है।
हम्म।
कितना परसेंट?
ठीक है, 50%।
फिफ्टी परसेंट।
हम्म।
अब उसको डिफ़िकल्टी कहाँ आएगी? एक तो होता है कि वो प्रिपरेशन करना किसी की भी आंख बंद करके चला जाता है, कोचिंग इंस्टीट्यूट यूज़ कर रहा।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोचिंग इंस्टीट्यूट सारे बेकार हैं, है ना, मैं ऐसा नहीं बोल रहा, मगर उसमें सबसे बड़ी गलती है कोचिंग इंस्टीट्यूट सही इसलिए नहीं है कि बच्चा अवेयरनेस नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं तो सबसे ज़्यादा सिंपल से बताता हूँ आशीष, बच्चे की गलती होती है। मैं खुद बोल रहा हूँ, मैं दिल्ली के बहुत ही नामी जाने इंस्टीट्यूट से पढ़ा था, मुझे मुझे कुछ भी नहीं सीखने को मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या हुआ? क्योंकि मैंने ना सिलेबस देखा, ना मैंने कोई कोई कॉपी देखी, ना पैटर्न देखा, डायरेक्ट जाके मैंने कोचिंग में एडमिशन ले लिया।
हम्म। हम्म।
अब वो कोचिंग वाले बेवकूफ़ बनाएंगे, वो मैं बन रहा हूँ।
हम्म।
तो गलती किसकी है? उनकी नहीं है, हमारी है, है ना। अगर हम पहले सिलेबस देखें, मेंस के पेपर को डिटेल में देखें, प्रीवियस ईयर के पेपर को देखें, प्रीवियस ईयर के पेपर से पता था तो सिलेबस है, जैसे एनर्जी वर्ड यूज़ करा है इसने, जैसे जीएस थर्ड में एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर, एग्रीकल्चर, डेवलपमेंट।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
अब वो वर्ड एनर्जी नहीं है, वो एनर्जी के अंदर बहुत कुछ एनर्जी है, न्यूक्लियर एनर्जी है, सोलार एनर्जी है, ठीक है, आपकी विंड एनर्जी है, मल्टीपल हाइड्रोजन एनर्जी है।
हम्म।
तो उसको आपको देखना है कि उस टॉपिक से किस टाइप टाइप के क्वेश्चन आया है ना, तो उससे आपको पता लग जाएगा किस डायरेक्शन में पढ़ना है।
हम्म। क्वेश्चन कर रहे हम्म।
फिर आपको जैसे आप सिलेबस और प्रीवियस ईयर ले लेते हो और आपने एक लेक्चर में भी बैठते हो, आपको समझ में आ जाता है, कहता है टीचर सही पढ़ा रहा है या नहीं, है ना।
हम्म। करेक्ट।
पढ़ाते तो बहुत सारे हैं, मगर रिलेवेंट कौन पढ़ा रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट है रिलेवेंट।
हम्म। हम्म।
एग्जाम से रिलेवेंट जो पढ़ाना है, जैसे बहुत सारे मोटिवेशन वीडियो भी होते हैं, उससे मोटिवेशन नहीं आता है, मोटिवेशन हार्ड वर्क से आता है, डिसिप्लिन से आता है।
हम्म। हम्म।
आप कभी भी नए बच्चे क्या होते हैं, मैं मोटिवेट हो गया ये करना है, ऐसा कुछ नहीं होता है बेटा। मोटिवेशन इनर मोटिवेशन होता है, और यूपीएससी लॉन्ग टाइम की जर्नी, उस पर आपको इनर मोटिवेशन हार्ड वर्क से ही आएगा, डिसिप्लिन से ही आएगा, है ना।
करेक्ट।
तो आपको पहले सिलेबस देखना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखना है, है ना, और आपको अपनी मेंटल स्ट्रांग होना।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अब आप गए एंट्री का कोचिंग इंस्टीट्यूट ढूंढने, मेरा मानना है आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में ना जाएं, मेरा पर्सनल एडवाइस है, मैं भी गया था।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
आप कहाँ जाते हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट? चार सौ के बच्चों में, दो सौ के बच्चों में, ना टीचर आपसे को जानता भी नहीं है।
हम्म।
तो आप लोगों को क्या क्या करना है, केवल सुनना है सामने को। तो मतलब एक तरह से कथा चल रही है और हम सुन रहे, भगत बन रहे हैं।
ठीक है। सुन रहे हैं। हम्म। हम्म।
अरे ये आप आईएएस बन रहे हो, आपको यहाँ डिस्कशन करना है, आपके पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर नहीं होंगे तो एग्जाम में कैसे क्लियर करोगे, और आपके दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू लेने भी नहीं है,
करेक्ट। हम्म।
क्योंकि आप बी और सी ग्रेड की जॉब नहीं हो रही है कि आपको क्लर्क बनना है तो आईएएस ऑफ उसने कलेक्टर साहब ने बोला तो वही काम करना है, यहाँ तो आपको डायरेक्शन देने हैं सबको, तो आपका एनालिटिक होना जरूरी है।
हम्म।
तो आपको ऐसी क्लास ज्वाइन करो जहाँ discussion one to one teacher से हो, और आपके कोई भी सवाल होते हैं, मैं तो बताऊँ शुरू में बच्चों के बहुत सारे कॉन्सेप्ट माइनर माइनर इश्यूज होते हैं, अगर वो माइनर इश्यूज सॉल्व नहीं होते हैं तो उस पर बिल्डिंग नहीं बन पाती है।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
बहुत सारे होते हैं कि अरे प्रेसिडेंट ऐसा क्यों, पार्लियामेंट ही क्यों ऐसा करो, हम डिक्टेटरशिप क्यों नहीं ला सकते हैं।
राइट। हम्म।
ये मैं मालूम बहुत फालतू क्वेश्चन होते हैं, मगर इनको शुरू शुरू में बच्चों को सोल्व करना जरूरी है, उनको रीज़न बताना पड़ता है, और उन्हें जब तक अंदर से संतुष्टि नहीं होगी आंसर की, जब तक उनके अंदर चेंज नहीं आएगा।
हम्म। हम्म। नहीं आएगा। हम्म।
तो आपको मेरा है कि बेसिकली कोचिंग ना जाके एक कोई मेंटर ढूंढो आप, कोई भी आपने जो टॉपर देख रहे हैं, ठीक है, टीना दाबी को आपने सर मैम को देखा था जो भी फर्स्ट रैंक, इन सबके घर वाले में पेरेंट्स था, या कोई कोई इनका यंग ब्रदर था या कजिन था, या कोई इनने किसने पर्सनल टीचर से मेंटरशिप ली थी।
हम्म। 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 ठीक है।
ये कोचिंग के भीड़ में नहीं पड़े थे, मेंटरशिप से काम होता है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
मेंटर क्या करता है बेटा कि मतलब क्या होता है, ये समुंदर है। अब गूगल क्या हो गया आपका, जो आपका ऑनलाइन है, एक समुंदर बन गया है ना।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अब इस समुंदर में मुझे तैर के जाना है, अब मैं तैर रहा हूँ, मुझे डायरेक्शन ही नहीं पता है कि मुझे श्रीलंका जाना है कि थाईलैंड जाना है, तो एक डायरेक्शन तो चाहिए नेविगेशन के लिए, तो मैं घूम रहा हूँ।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
इसमें सबसे बड़ा आजकल यूपीएससी के अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्या आ गई, पहले होता था दस साल पहले ये होता था रिसोर्स की कमी होती थी, अब ओवर रिसोर्स हो गया, फ्लड आ चुका है, अब इतना रिसोर्स हो गया है तो आप कैसे पिकअप करेंगे कि ये मेरा काम का है, ये मेरे काम का नहीं है।
हम्म। फ्लड आ चुका है।
उसके लिए आपको मेंटर चाहिए।
हम्म। हम्म।
मेंटर ये बताएगा ये पढ़ना है, ऐसे पढ़ना है, पढ़ना तो आपको ही है, वो बस आपको डायरेक्शन देता रहेगा।
हम्म।
और अगर आप सोचोगे कि मुझे कोई मेंटर भी जरूरत नहीं, मुझे भी नहीं है, तो फिर आप हमारे जैसे हो जाओगे जो मैं बैठा हूँ आज।
हम्म।
पाँच पाँच छः छः अटेम्प्ट दिए हमने, धक्के खाए और धक्के खा खा के सीखे
हम्म। करेक्ट।
है ना।
हम्म।
फिर हमारा जैसा करना है तो फिर आ जाइए फिर, क्योंकि हमको ना मेंटर मिला था ना कोचिंग इंस्टीट्यूट ने।
हम्म।
तो फर्स्ट अटेम्प्ट दिया तो पता लगा कि कोचिंग इंस्टीट्यूट ने कुछ नहीं पढ़ाया।
हम्म।
फिर सेकंड अटेम्प्ट दिया तो राइटिंग नहीं आती थी, प्री निकल गया। तो फिर बाकी बचे हैं तो क्या हुआ, प्रेशर आ जाता है थर्ड अटेम्प्ट में।
ठीक है। हम्म। कि आपको निकालना ही है।
अब पहले एनर्जी थी, अब फिर क्या आ जाता है, प्रेशर आ जाता है। अब पढ़े हैं तो प्रेशर हमको करने लग जाता है।
हम्म। हम्म।
फोर्थ थर्ड अटेम्प्ट में इंटरव्यू गया, फोर्थ में मेरी प्रीलिम्स नहीं निकली,
हम्म।
फिर क्या हुआ, छोड़ दिया।
राइट। हम्म।
यही होता है। अगर आप हमारे जैसा बनना है, उसमें भी लक होता है, हमारा जैसे में भी कुछ सिलेक्ट हो जाते हैं, मगर उनको फोर्थ फिफ्थ में सिलेक्ट होते हैं, वो बहुत लंबा चल जाता है।
हम्म। हम्म। बहुत समय तक इतना होता है।
और मेरा लिए मेंटली टॉर्चर हो जाता है।
हम्म।
आपको अगर अगर फ्रेशर है और अच्छे हैं और मेंटर है तो मैं तो कहूँ दो या तीन अटैम्प्ट से ज़्यादा देना ही नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। ओके।
हाँ, दो अटैम्प्ट तीन अटैम्प्ट से ज़्यादा नहीं देना चाहिए।
हम्म।
आपको पूरी जान लगा दो, मान लो कि हाँ पूरी प्रैक्टिस करके तो हो रहा है हो रहा है, नहीं तो छोड़ो, लाइफ दूसरी भी है।
हम्म।
नहीं तो मेरे को मेरे को लगता है यूपीएससी में जैसे पाँच छः अटैम्प्ट देना एक बहुत, जिनका सिलेक्ट होता है वो वेल एंड गुड, जिनका नहीं होता वो लाइफ में उसे बहुत कुछ खो चुके होते हैं।
हम्म। हम्म।
दो अटैम्प्ट से कुछ नहीं होता है, दो अटैम्प्ट से आपकी तैयारी भी अच्छी हो गई, वापस आप बैक भी होते हो तो आप सोसाइटी में आते हो तो नॉलेजेबल आते हो और बेटर कुछ भी ऑप्शन देख सकते हो, बहुत प्लान बी आपका जो है बहुत अच्छे से काम कर सकते हो और उसमें आप और आगे बढ़ सकते हो।
हम्म। ऑप्शंस देख सकते हैं। हम्म। हम्म।
आप अगर पॉलिटिशियन बनना चाहते हो या आप एग्रीकल्चर करना चाहते हो या आपका फैमिली बिजनेस करना चाहते हो या कहीं जॉब में भी जा रहे हो तो इंटरव्यू जैसे ही लेता है वो आपके नॉलेज देख के बहुत ही हैरान हो जाता है, तो आप बेटर करते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर क्या होता है जब आप लॉन्ग टाइम तक जाते हैं तो डिप्रेशन के शिकार हो जाते हो और उस डिप्रेशन से आपको कोई बाहर नहीं निकाल पाता है क्योंकि आप सिंगल रह जाते हो।
हम्म। करेक्ट।
इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो नया बच्चा है वो शुरू से एक अच्छा मेंटर ले, गलती ना करे, क्योंकि टैलेंट भी बर्बाद हो जाता, देखा है मैंने अच्छे अच्छे टैलेंटेड बच्चे बर्बाद हुए हैं जिनको मेंटरशिप।
हम्म। हम्म। नहीं मिली। अगर इसको मैं ऐसे समझूँ कि 2024 और 25 में जो बच्चे अटेम्प्ट दे रहे हैं इसके लिए जो आपने इंसाइट दिए हैं कि सबसे पहले आप सिलेबस पूरी तरह से देख लो, समझ लो उसको, उसके बाद में आप पी वाई क्यूज़ देख लो, उसके बाद में शुरुआत कैसे होना चाहिए, मतलब एन सी ई आर टी से शुरू करना चाहिए, कैसे शुरू करना चाहिए, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
हम्म हम्म पीवे के देखो, हाँ हाँ, अब आपने ये देख लिया तो सबसे पहले आपको एनसीईआरटी से चालू करना चाहिए, क्योंकि बेसिक इन्फॉर्मेशन कहाँ है एनसीईआरटी के अंदर।
ठीक है। हम्म।
पहले से बड़ी बुक किसी के नोट्स, क्लास के नोट्स नहीं लेना है, पहले मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि कोई भी ऐसा कुछ है ही नहीं कि जिसमें से कोई जादू की घुटी है वो वहीं से आ रहा है, आ रहा है जादू की पुड़िया है वो एनसीईआरटी है।
हम्म। हम्म। राइट।
हमेशा यूपीएससी बोलती है और वहीं से पूछती है।
हम्म।
बेसिक एनसीईआरटी करो आप, सिक्स से करो, मैं तो कहता हूँ लोग बोलते हैं कि इलेवन ट्वेल्थ भी करो, मगर मैं सिक्स की भी बोलता हूँ, अगर आपके पास टाइम है तो सिक्स से भी अच्छे करो।
हम्म।
एनसीईआरटी पढ़ो मैं, और फिर वहीं से क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के पीछे क्वेश्चन होते हैं उनसे ही राइटिंग प्रैक्टिस करो, क्योंकि डायरेक्ट आपसे यूपीएससी का आंसर नहीं लिखाएगा, है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म।
फिर आपने बेसिक एनसीईआरटी कर ली, अब न्यूज़पेपर पढ़ना चालू कर दो, तो आपको एक बेसिक नॉलेज पता हो गया कि पार्लियामेंट क्या होती है, और एनसीईआरटी सब सारे सब्जेक्ट की करनी है आपको, इकोनॉमिक्स की भी करनी है, सोशोलॉजी, पॉलिटी, History, ज्योग्राफी सब कंप्लीट कर ली।
ठीक है। ठीक है।
अब न्यूज़पेपर, ठीक है, अब न्यूज़पेपर करने लग गए तो कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर पे कुछ आर्टिकल्स डिफ़िकल्ट होते हैं, तो उनके जो वीडियोस होते हैं वो भी काम आ जाते हैं, है ना, तो वो वीडियोस देख लो, है ना, और ऐसा देखो कि इन पुरा आर्टिकल से किस टाइप टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उसको नोट्स बना लो।
ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म।
यह हो गई बेसिक प्रिपरेशन। अब फिर आप मेंटर को लाओ। अब मेंटर से कोई भी बुक, कोई भी नोट्स बिना उठाए मत पढ़ना, सबका अलग।
हम्म। हम्म।
मगर जैसे कुछ बेसिक बुक तो ऐसी हैं जो पढ़नी ही पढ़नी है, जैसे लक्ष्मीकांत है, है ना, जीसी लियोन है, ठीक है, शंकर गणेश की आपकी इकोनॉमिक्स की है, कोई रमेश सिंह पढ़ता है, मगर मैं शंकर गणेश को प्रेफरेंस देता हूँ।
ठीक है। हाँ। हम्म, हम्म।
तो बुक लिस्ट तो कॉमन है, मुझे लगता है कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आता है, टेन परसेंट ऊपर नीचे बुक लिस्ट होती है, उन बुक लिस्टों को पढ़ना चालू कर दो।
ठीक है। हम्म। हम्म।
अब हो गया आपका क्या हो गया, थोड़ा सा एडवांस लेवल। अब आपको यहाँ ऐसा बंदा चाहिए जो आपकी आंसर राइटिंग चेक करे, है ना।
हम्म। ठीक है, ठीक है। हम्म।
आंसर राइटिंग लिखना चालू करो, तो आंसर राइटिंग करते हो और उसको मतलब आपका मेंटर उसको चेक करके बताए और आपकी गलतियाँ बताए कि आपने करंट से उसको रिलेटेड कर पा रहे कि नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब न्यूज़पेपर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
और ये पूरी प्रोसेस अगर मैं न्यूज़पेपर के ऊपर मुझे बात करना है, बट अगर मेंस की आंसर राइटिंग तक प्रोसेस हो तो एनसीईआरटी से शुरू होकर मेंस आंसर राइटिंग तक आने में कितना समय लग जाता है और कैसे उसको स्ट्रेटेजिकली प्लान करना चाहिए?
हाँ, वो आपका डिपेंड करता है मैं कह रहा हूँ हर बच्चे का अपना अपना टाइम डिपेंड करता है।
हम्म। ठीक है, बट इन एन एवरेज, एक एवरेज टाइम।
मेरी इंडियन है, हाँ, तो बताइए जैसे अगर अगर एक एवरेज बच्चा है, अगर कोई फास्ट है तो जल्दी कर लेता है।
हम्म।
मेरे हिसाब से तो एनसीईआरटी आपको फोर मंथ में ख़त्म कर देनी चाहिए, है ना।
ओके। हम्म।
फोर मंथ के अंदर मतलब अच्छा टाइम लगा लो आप, क्योंकि मैं मैं चाहता हूँ कि एनसीईआरटी पे खूब से खूब अच्छा टाइम लगा लो।
फोकस हाँ, तो पॉसिबल भी है फोर मंथ्स के अंदर, क्योंकि बहुत पतली होती है।
पॉसिबल फोर मंथ में हो जाता है।
हम्म।
हाँ, पतली होती है, मैं कहता हूँ तो लोग तो वन टू मंथ बोलते हैं, बहुत कम, मगर मैं फोर मंथ फिर भी बोलता हूँ कि ये सेकंड रीडिंग भी हो जाए और कंटेंट थोड़ा सा समझ के जल्दी नहीं पढ़ना है ना।
हम्म। ठीक है।
उसके बाद सिक्स मंथ के अंदर सारी बुकें रेफरेंस बुक खत्म हो जानी चाहिए, है ना।
ठीक है।
रेफरेंस बुक खत्म हो भी जाती है, अगर आप कोचिंग नहीं जा रहे हैं तो आप पाँच पाँच घंटे बर्बाद नहीं होते हैं, है ना।
हम्म।
अगर आपका मेंटर बैठा हुआ है तो आपको क्या हो जाता है, सिक्स मंथ में आपकी, है ना, वो ख़त्म हो गई स्टैंडर्ड बुक्स।
ठीक है। हम्म। स्टैंडर्ड बुक्स। ठीक है।
और बेसिकली इस बीच में आपका करंट अफेयर चलना चाहिए, आ नहीं आ रहा है, आना नहीं, मतलब हेडिंग पढ़ते रहो कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
हम्म।
तो मतलब आप इस टेंथ मंथ के अंदर इतने फैमिलियर हो गए हो करंट अफेयर से, तो और आपने सिलेबस भी समझ लिया, तो आपको समझ में आ गया कि करंट अफेयर किस तरीका है।
हम्म।
अब आपका बेसिक एडवांस कवर हो गया, अब आपको उसको पूरा का पूरा कहाँ ढूंढना है, रोज करंट अफेयर के अंदर ढूंढना है, है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो वो थ्री फोर की मेहनत की प्रैक्टिस होती है, तो आप एडवांस लेवल के हो जाते हो। राइटिंग को मैं थ्री फोर मंथ और दे देते हैं, तो आप एक एग्जाम के लिए रेडी हो जाते हैं।
हम्म। ठीक है।
मतलब मैं, मैं कम से कम डेढ़ साल लगता है।
हम्म, मतलब मोटा मोटा अगर मैं इसको समझूँ तो चार महीने में आप अपना बेस अच्छे से बना लो एनसीईआरटी के साथ, उसके बाद में आप जो स्टैंडर्ड बुक्स का है उसको आप छः से आठ महीने दे सकते हो, उसके रिवीजन साथ साथ में करना पड़ेगा, साथ साथ में करंट अफेयर्स भी आपको पढ़ना है।
हम्म, हाँ, छः से आठ महीने ले सकता हूँ। हाँ, करंट अफेयर
उसके बाद अगले चार से पाँच महीने आप आंसर राइटिंग के लिए कोर प्लान कर सकते हो, जिससे कि आपका प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों प्रिपरेशन हो जाता है।
राइटिंग को, हम्म, दोनों का
मोटा मोटा डेढ़ साल के अंदर आप पूरा यूपीएससी का प्रिपरेशन कर लेते हो।
हाँ, पूरा यूपीएससी प्रिपरेशन कर लेते हो, बिल्कुल अच्छे से कर लेते हो।
वंडरफुल।
मगर ये डेढ़ साल जब होता है कि कोई आपको गाइड कर रहा हो,
हम्म, और आप डिसिप्लिन भी हो।
डिसिप्लिन भी हो, और उसमें ऐसा नहीं कि आपने छुट्टी ले ली है। मेरे को आप एक और मिथ है कि बारह घंटे पढ़ना है, पंद्रह घंटे पढ़ना है, मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं, केवल आप आठ घंटे पढ़ो या छः घंटे पढ़ो, मगर रेगुलर।
हम्म। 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 हम्म।
ना आपका सैटरडे होना चाहिए ना संडे होना चाहिए, ना भैया की शादी होनी चाहिए या दिवाली होनी चाहिए।
हम्म, राइट। हम्म, दिवाली होनी चाहिए।
आपको दिवाली के दिन भी पढ़ना है।
हम्म।
जो बच्चा, मैं कह रहा हूँ, जो कंटिन्यू फोकस होकर कंसिस्टेंट काम करेगा, उसका सिलेक्शन पक्का है।
हम्म।
क्या होता है, जोश होता है, चार दिन हम रात को उठ के पढ़े हैं हम, फिर बॉडी थक जाती है, फिर दो दिन हम सो रहे हैं।
हम्म। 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 करेक्ट।
ऐसा बिल्कुल नहीं करना है।
हम्म।
आपको रिकॉर्ड नहीं बनाना है बैठने के लिए, है ना।
हाँ।
बहुत सारे बच्चे होते हैं कि बहुत कम भी पढ़ते हैं मगर रेगुलर पढ़ते हैं, आराम से सिलेक्शन होता है।
हम्म।
लोड नहीं देना है। और दूसरा एंजॉय करना है, स्टडी को एंजॉय करना है, बर्डन नहीं बनाना है।
हम्म।
जहाँ आपने यूपीएससी को बर्डन बनाया है वहाँ आप प्रॉब्लम आ जाओ।
हम्म। हम्म। प्रॉब्लम आ गया।
मतलब एंजॉय करो, क्या कितना सीखने को मिल रहा है, कितना अच्छा है।
हम्म।
एंजॉय करके पढ़ोगे ना तो मुझे लगता है कि एग्जाम के लिए मत पढ़ो, सीखने के लिए पढ़ो।
हम्म।
वही थ्री इडियट का डायलॉग आमिर खान ने जो दिया वो यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होता है।
नाइस।
है ना।
सही। अभी रिसेंटली क्योंकि कंसिस्टेंसी पे आप बात कर रहे हो, रिसेंटली हमने एक पॉडकास्ट किया है भारती साहू जी के साथ में, जिनका यूपीएससी रैंक एट फिफ्टी है।
हम्म, हाँ जी।
तो उनके साथ जब बात किया तो मैंने, और जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था तो मुझे एक एक चीज़ सिमिलर लगी हम दोनों में कि there should be no zero day.
हाँ।
मतलब अगर आप यूपीएससी या किसी भी स्टेट सर्विस की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपका जीरो डे नहीं होना चाहिए, भले ही आप एक पेज पढ़ो लेकिन हर रोज़ आपको पढ़ना है।
हाँ। हाँ।
कंसिस्टेंसी इसी की वजह से आ, मैंने देखी कि मेजोरिटी ऑफ टॉपर जिनसे बात करते हैं सब कंसिस्टेंट है।
बनती है सब।
कंसिस्टेंसी को अचीव करने के हैक्स क्या है?
कंसिस्टेंसी को अचीव करने का हैक सबसे पहले है सोशल मीडिया से दूर रहो, है ना।
ठीक है। हम्म।
सोशल मीडिया से क्या होता है, आज कोई वहाँ गया है इंस्टाग्राम में, पढ़ाई के लिए यूज़ करो बस, है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म।
सोशल गैदरिंग से दूर रहो।
हम्म।
फिर थोड़ा सा अपना क्राइटेरिया को कम करो, फ्रेंड सर्कल को भी कम करना पड़ता है, क्योंकि आपके फ्रेंड अगर उस रिलेशंस पे नहीं है, मतलब उसी थीम पे नहीं है, तो वो आपको भटकाने की कोशिश करेंगे और आपका भी मन रहता है कि बाहर जाना है, ठीक है ना।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
फिर दूसरा, एक स्पोर्ट्स ज्वाइन कर लो।
हम्म। ठीक है।
स्पोर्ट्स ज्वाइन करना ज़रूरी है। क्या होता है, जब आप पूरे दिन पढ़ते हैं ना तो फ्रस्ट्रेट होते हैं, उसके लिए फिर एक दिन आपको डे ऑफ चाहिए रहता है, और फ्रस्ट्रेशन निकालने का सबसे बढ़िया है स्पोर्ट्स।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। स्पोर्ट्स। हम्म।
मैं कह रहा हूँ कुछ भी करो, स्विमिंग करो, कुछ भी हो, आप एक घंटा स्पोर्ट्स रोज करोगे, आपका फ्रस्ट्रेशन खत्म होगा, आप एनर्जेटिक रहेंगे, तो कभी आपका फ्रस्ट्रेशन लेवल बढ़ेगा ही नहीं, तो आप जीरो डे की डिमांड पूरी हो जाएगी, आपको छुट्टी हॉलीडे लेने का कभी मन नहीं पड़ेगा।
हम्म। हम्म। नहीं पड़ेगा। हम्म।
तो अपनी सोसाइटी को थोड़ा अपने हिसाब से चेंज करना पड़ेगा और डिसिप्लिन लाना पड़ेगा, है ना।
करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो भाई मेरा इतना सबसे बढ़िया है कि स्पोर्ट्स ज्वाइन करो और थोड़ा सा सोसाइटी से दूर रहो और उसी सोसाइटी से लोगों से जो फ्रेंडशिप रखो जो इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो फिर वो कंसिस्टेंसी बन जाती है।
हम्म। हम्म। कर रहे हो। हम्म।
शुरू शुरू में डिफिकल्ट लगेगा, मगर कुछ समय तक आप हो जाओगे।
हम्म। हम्म। आई थिंक कि सोसाइटी से कट ऑफ होने में फिर आप थोड़े से बोरिंग हो जाते हो या बोरिंग स्टफ हो जाता है, तो उसके लिए आपके पास आपका सर्कल तो आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना होगा कि जो इंटेलेक्चुअल हो उस स्पेस को समझ पाए।
हाँ हाँ, वो, वो, वो ही मैं कह रहा हूँ ना कि जो प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, फिर उनके साथ आप ज्वाइन करो, है ना, सीनियर, हाँ सीरियस प्रिपरेशन करो।
हम्म। हम्म। जो सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं।
मैं कह रहा हूँ सोसाइटी से ऐसे बंदे से कट ऑफ कर रहा हूँ जो इस प्रिपरेशन को नहीं कर रहा है।
हम्म।
मैं और आपको ऐसा नहीं होता, हम ह्यूमन बीइंग है, सोसाइटी में रहना हमारा है, नहीं तो अगर हम नहीं रहेंगे, सोशल नहीं रहेंगे तो बहुत इंपैक्ट भी आता है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
तो आपको मैं कहूँ ऐसे फ्रेंड्स बनाओ जो इसी फील्ड्स में हैं, तो उससे क्या होता है कि दिन रेगुलर आपको उन दोनों की बातें होती है, जैसे वो आज हमने क्या करा, आपने क्या करा, बातचीत भी मजाक होती है।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे हमारे टाइम पे प्रिपरेशन होती थी, हमारे डायलॉग्स और हमारी जोक किसके होते होते थे, गवर्नमेंट के ऊपर होते थे।
हम्म।
मतलब हमारे जोक भी यूपीएससी जैसे हो गए थे। हम भी जोक मारते हैं कि मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ, तो वो कहता है कि मैं प्रेसिडेंट हूँ।
हम्म।
अच्छा प्रेसिडेंट हो तो कुछ पावर तो है नहीं आपके पास।
हाँ।
तो मतलब फन भी था और वो भी किससे रिलेटेड था, यूपीएससी से।
हम्म। यूपीएससी।
और वो मैटर हमारा जो हमसे रिलेशन नहीं रखता है वो नहीं समझ पाता।
हम्म।
और फिर जो सोसाइटी होती है ना, तो आपके जब डिप्रेशन आता है तो वही दोस्त आपको बाहर निकालता है, अरे तूने इतना अच्छा पढ़ा है, इतने अच्छे मार्क्स लाए हैं, एक बार और कर।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं कहता हूँ उस टाइम पे पेरेंट्स और ये सब हमको नहीं सब सपोर्ट कर सकते हैं।
करेक्ट। हम्म।
जो जो आपने सोसाइटी बनाई ना उस प्रिपरेशन की, वही आपको अच्छे से सपोर्ट कर सकती है, आपका टीचर सपोर्ट कर सकता है, आपका मेंटर कर सकता है, क्योंकि वो बात दूसरा लाइफ में कोई समझ ही नहीं सकता।
हम्म। करेक्ट। हम्म, सही है। अच्छा, UPSC Exam की रिस्क को एक बार समझा दो एस्पिरेंट्स को, क्योंकि जो लोग तैयारी कर रहे हैं अगर अगले एक दो साल तीन साल के अंदर अटेम्प्ट है नहीं निकलता है तो क्या रिस्क रहता है UPSC Exam की तैयारी में?
हम्म। बेसिकली बेटा सबसे बड़ा रिस्क ये होता है कि हम समाज से बहुत अलग हो जाते हैं। ये मुझे, मैं खुद ने भी फील करा है।
हम्म।
क्या हो जाता है, मैं एक सीरियस प्रिपरेशन वाला करूँ, बहुत हार्ड वर्क करता है, है ना, फिर वो सोसाइटी में कहीं भी जाता है तो उसको लगता है कि सब अलग हैं, कोई भी इलॉजिकल बातें करता है, तो सोसाइटी में आप फिट नहीं हो।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो पहले मेंटली सोच होती, मतलब आपको बहुत ही अजीब लगने लग जाता है और आप थोड़ा सा कि अपने आप को बिहेवियर I S जैसे लगने लग जाते हो, बड़ा सोचने लग जाते हो, तो सोसाइटी में वापस कोप अप करना मुश्किल हो जाता है।
हम्म। मुश्किल होता है। हम्म।
फिर दूसरा क्या होता है, फाइनेंशियल भी होता है।
हम्म।
हमने इतना समय अगर दे दिया, मैं भी एक एवरेज फैमिली से हूँ, तो फाइनेंशियल बर्डन भी बहुत बढ़ जाता है।
हम्म। ठीक है।
और फिर तीसरा, सोसाइटी का फेलियर से भी आप रखते हो कि आप फेल हो गए हो, आपका निकलना नहीं है, मगर मुझे लगता है इसका इतना नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
सोसाइटी का सर्टिफिकेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, थोड़ा मोटिवेट रहना चाहिए, क्योंकि अपने कुछ लोग तो हैं जिनने मेहनत ही नहीं करी, ट्राई ही नहीं करा, उनसे तो आप अच्छे हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे कुछ तो बैठे बैठे ही हार गए रेस, आपने कम से कम ट्राई तो किया।
करेक्ट। हम्म।
आप उन सबसे नहीं हुआ आपका, मगर आप उन नाइन्टी परसेंट से तो हुआ अबव हो।
हम्म।
तो रिस्क में ये भी होता है, फाइनेंशियल होता है, मेंटल होता है, और फिर करियर वाइज भी होता है कि करियर उस टाइम फिर चूज़ करने में बहुत डिफ़िकल्टी हो जाती है, यहाँ आपका डिप्रेशन लो ख़राब भी होता है, और उस टाइम करियर इसलिए प्लान भी होना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म, ज़रूरी है। हम्म। अच्छा, ऐसे एस्पिरेंट जब प्लान बी की बात हो रही तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे जानना है कि ऐसे एस्पिरेंट जैसे मैंने अपनी प्रिपरेशन जब शुरू की थी तो मैंने बीए को साथ में किया, डिस्पाइट नोइंग द फैक्ट कि मेरा जो ट्वेल्थ है वो साइंस बैकग्राउंड से हुआ है, पीसीएम से हुआ है, उसके बाद भी मैंने बीए लिया कि बीए में शायद मैं ह्यूमैनिटीज़ से सब्जेक्ट को पढ़ पाऊँगा जो मुझे हेल्प करेगा सिविल सर्विस के अंदर।
हम्म। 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 ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड। हम्म। हम्म।
मेजोरिटी ऑफ एस्पिरेंट इसी रीज़न की वजह से बीए या ह्यूमैनिटीज़ कोर्सेज करते हैं, बट अगर इसका नेगेटिव साइड देखा जाए तो मेजोरिटी ऑफ एस्पिरेंट सिलेक्ट भी नहीं होंगे, मतलब इसका सक्सेस रेशियो बहुत कम है, काइंड ऑफ zero point zero zero one percent है।
हम्म। हाँ, नहीं होता, बहुत कम होता। हम्म। हम्म।
तो जब बच्चा सिलेक्ट नहीं होता और बीए करने के बाद एक एवरेज कॉलेज से बीए किया हुआ अगर आपने, तो आपको कहीं तो जॉब तो नहीं मिलेगी, ये तो फैक्ट है।
नहीं मिलेगी। हम्म।
तो ये इस नेगेटिव, इस नेगेटिव पॉइंट को कैसे हैंडल करना चाहिए और ये कैसे डिसाइड करना चाहिए कि यार करियर ऑप्शन में बीए ही ह्यूमैनिटी की छोड़ के हम ऐसे कोर्सेज करें जिसमें अगर यूपीएससी ना निकले तो कोई बेहतर ऑप्शन आपके पास हो जॉब का, इसके बारे में आप क्या सोचते हो?
हाँ, मैं बेसिकली आपको सोचता हूँ, आज भी आप अगर आप रिजल्ट उठा के देखेंगे ना, तो कितने ह्यूमैनिटी के बच्चे निकले हैं।
हम्म।
केवल ह्यूमैनिटी के बच्चे जो भी निकले हैं वो जे एन यू, जामिया से ही निकल रहे हैं और डी यू से ही निकल रहे हैं।
हम्म। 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 करेक्ट।
अब बाकी यूनिवर्सिटियों से कौन से ह्यूमैनिटीज़ के बच्चे निकल रहे हैं? इसका मेरा मतलब है कि ह्यूमैनिटी में जो पढ़ाई होती है वो दिल्ली में ही हो रही है, है ना।
हम्म। हम्म।
अगर आप अच्छे कॉलेज में, अगर आप ह्यूमैनिटी में ये कर रहा हूँ, ह्यूमैनिटी नहीं लेना, अगर आप अच्छे कॉलेज से जे एन यू से ह्यूमैनिटी कर रहे हैं तो आपको जॉब भी मिलती है, ठीक है ना।
अच्छे कॉलेजेस में हो रही है। हम्म। करेक्ट है, हाँ।
तो अगर ह्यूमैनिटी आप हमारे एमपी से कर रहे हैं तो मैं बिल्कुल मना करूँगा, बिल्कुल नहीं करना बेटा।
हम्म। हम्म।
अगर आप दिल्ली से कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि बच्चे ही वहाँ टीचर, क्योंकि एक ह्यूमैनिटी को पढ़ाना का तरीका अलग होता है, बाकी स्टेटों में उस लेवल की यूनिवर्सिटी उनको पढ़ा ही नहीं रही है।
हम्म। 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 हम्म।
ह्यूमैनिटी को एक कचरा का डब्बा समझ रखा है, और जो एचआर के लिए, ह्यूमन रिसोर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है, उसकी वैल्यू कहाँ है?
हम्म। हम्म।
ये बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में है। वहाँ से कर रहे हो तो ठीक है, नहीं तो आपने मेजर ऑफ पोर्शन देखे होंगे, आई आई टी डॉक्टर, इंजीनियर्स ही हो रहे हैं।
करेक्ट। हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
क्यों हो रहे हैं? क्योंकि वो उससे कोई रिलेशन नहीं है कोर्स से, वो डिसिप्लिन हो गए हैं।
हम्म।
आई आई टी क्यों आपसे आगे निकल जाता है?
हम्म। हम्म।
पहले से उसने Competition देखा है, उसके अंदर पहले से डिसिप्लिन है।
ठीक है। हम्म।
और दूसरा, आई आई टी क्या करते हैं, आई आई टी में लेक्चर लगते हैं, उसे उस नॉलेज को वो इम्प्लीमेंट करते हैं।
हम्म।
सबसे मैं बताऊं, आई आई टी का सिलेक्शन ही क्यों है? वो उस नॉलेज को क्या करते हैं, वो इंप्लीमेंट करते हैं।
हम्म।
अगर आज उसने पावर पढ़ा हुआ, फोर्स पढ़ा हुआ, तो मशीन में पावर और फोर्स ढूंढेगा, वो केवल लिख के नहीं आएगा, प्रोजेक्ट में करता है, तो वो इंप्लीमेंट पढ़ते हैं।
ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
और यूपीएससी भी क्या पूछती है, इंप्लीमेंटेशन पूछती है।
इम्प्लीमेंटेशन। हम्म।
तो वो मशीन में, टेक्नोलॉजी में इंप्लीमेंट करते हैं, और वो बस यहाँ आके आर्ट में भी पढ़ते हैं, तो वो भी यहाँ इंप्लीमेंट ही ढूंढते हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए उनका सिलेक्शन सबसे ज़्यादा एग्जीक्यूट करते हैं।
बेसिकली बेसिकली एग्जीक्यूट करते हैं, इसीलिए इनको एग्जीक्यूटिव बोला जाता है।
हाँ, तो एग्जीक्यूट करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
तो जो उनको पहले से उनके कोर्स सिखाते हैं, इसलिए वो एक एज हो जाता है।
हम्म।
आप यहाँ बीए रहते हैं, आपको ये सिखाया जाता है केवल रटना है।
हम्म। हम्म।
सोसाइटी में बीए का यूज़ क्या सिखाया किसी ने, है ना?
ठीक है।
History का यूज़ क्या सिखाया?
हम्म।
अब यूपीएससी History का यूज़ तुम पूछती है, क्यों आर्ट्स पढ़ना है, है ना, क्यों ज्योग्राफी पढ़नी है?
हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो वो यहाँ हमें बस नंबर के लिए पढ़ाते हैं, वो एग्जीक्यूट करने के पढ़ाते हैं।
हम्म।
तो यहाँ वाले बच्चे कभी भी बीए से ना सोचें कि आपको हेल्प करेगा, क्योंकि खुद मेरा बीए था, मैं आपको बताऊँ, मैं विक्रम यूनिवर्सिटी से ही पढ़ा था।
हम्म। हम्म। मेरा भी सर।
<laughs> और मैं खुद बता रहा हूँ, मैं जब मैंने ऑप्शनल लिया था, मैं गया था, मेरे अच्छे मार्क्स, मैं आपको बताऊँ, मेरे 75 से डिग्री है मेरी, 75% वो बड़े, और मैंने कहा इतना एफर्ट मैंने दिया भी नहीं था, मगर मैं बता रहा हूँ अच्छा पढ़ा था मैंने, लिटरली पढ़ा था, मगर मुझे वहाँ जीरो फील हो रहा था।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
यहाँ हमें राजा रानी पढ़ा रहे हैं, वहाँ सोसाइटी पढ़ा रहे हैं, इम्प्लीमेंटेशन पढ़ा रहे हैं।
हम्म।
तो आप ये मत सोचो कि बीए लेने से प्रॉफिट हो, इससे अच्छा तो आप एक प्लान रखो जिससे बाद में अभी आपको जॉब हो सके, जो भी आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो या IT sector में करना चाहते हो, तो उसके बाद भी आपको जॉब का एक गेट खुले।
हम्म। हम्म।
हाँ, तो ये मिथ क्लियर कर देना।
एक्सपीरियंस आ जाए।
अगर आप जेएनयू से कर रहे हो, बनारस से कर रहे हो या जामिया से कर रहे हो, तो वेल एंड गुड, वहाँ तो आपको जॉब भी मिल जाएगी, वो भी हो गया।
हम्म। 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 ठीक है।
बाकी बस ये है।
हम्म। करेक्ट। एक इस चीज़ के ऊपर बात करते हैं कि जब यूपीएससी एस्पिरेंट की हम बात करते हैं तो जैसा कि हम देख भी रहे हैं ट्रेंड की आईआईटी एनआईटी के बच्चे ज़्यादा सेलेक्ट होते हैं कंपैरेटिवली टू बेसिक जो फॉर्मल एजुकेशन जिनका बेसिक हुआ है, तो बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है कि ऐसे एस्पिरेंट के लिए जो किसी गांव से आ रहा है या किसी मध्यम वर्ग के परिवार से आ रहा है, उसका किसी आईआईटीएन को कॉम्पीट करना बहुत चैलेंजिंग हो जाता है।
हम्म, हाँ जी, हाँ,
इस पूरी सिचुएशन को आप किस तरह से देखते हैं?
इस पूरी सिचुएशन को मेरी लाइफ से ही मैं सीखा हूँ, क्योंकि मैं आपको भी पता है मैं विलेज का ही हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो आपने बताया वो सिनारियो मेरे साथ ही हुआ है, है ना।
राइट,
और मैं आजकल जो बच्चे मेरे पास भी आते हैं उसी से सिनारियो के आते हैं।
हम्म,
इनमें क्या होता है, इसमें इन गाँव के बच्चों में स्ट्रेंथ भी होती है और वीकनेस भी होती है, है ना।
ठीक है, हम्म,
विलेज के बच्चे में सबसे पहले मिडिल में क्या होता है, एक तो इमोशनल होता है, ट्रस्ट बहुत जल्दी कर लेता है, है ना, और अपने अंदर अंडर प्रेशर में भी जल्दी आ जाता है।
हम्म, ठीक है, हम्म, हम्म,
ये हो गई इनकी वीकनेस।
ठीक है।
अब इनकी स्ट्रेंथ है, हार्ड वर्कर होते हैं, डेडिकेटेड होते हैं, और कितना भी आप इनसे करवा लो, मतलब आपके कमिटेड होते हैं, जो यूपीएससी को चाहिए रहता है, है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो बता ये है कोयला है, इनको हीरा बनाना वाला चाहिए बस।
हम्म।
क्या है ये? कोयले हैं बस, ये हीरा, इनको कोई पॉलिश कर दे, इनके अंदर कॉन्फिडेंस ला दे, इनको डायरेक्शन दे दे, तो ये ऑटोमेटिक चला जाता है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
और आई I T क्या हो जाता है, शुरू से स्मार्ट होता है।
पॉलिश्ड है। हम्म।
स्मार्ट मतलब वो ऐसा होता है कि उसको टाइम मैनेजमेंट अच्छे से आता है, इधर अपन को टाइम मैनेजमेंट नहीं आता है।
हम्म।
वो इमोशनल स्ट्रॉन्ग भी होता है और इधर हम इमोशनल वीक होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अंडर कॉन्फिडेंट नहीं होता है वो, वो क्या होता है, कॉन्फिडेंट होता है, पहले ही समाज में आईआईटी निकल के आया तो वो अलग ही बूस्ट में है, और फिर उसको सेफ भी होता है कि जॉब प्लेसमेंट तो मेरा पास है ही है।
हम्म। प्रेशर हाँ। है ही है।
तो ये चीज़ उसको एक एज दे देती है।
हम्म। हम्म।
और यहाँ वीकनेस। तो मेरे हिसाब से जो विलेज से आया उसे मेंटर चाहिए उसको।
हम्म।
तो मैं डेडिकेटली कह रहा हूँ कि आई I T चार सौ की क्लास में भी जाएगा ना तो कुछ सीख के आ जाएगा, क्योंकि वो बचपन में भी चार सौ की क्लास में ही पढ़ा था आई I T और जी में।
हम्म।
मगर ये बच्चा, इसको कहता हूँ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, इसको तो ऐसा टीचर ढूंढना चाहिए जो उसको पर्सनल मेंटर करे।
हम्म। मेंटरशिप देता है। हम्म।
मुझे डेवलप करने के लिए मेरे सर थे, विकास भरद्वाज सर हैं, उनके पास मैं गया था, उन्हीं ने मुझे वहाँ तक पहुँचाया है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
वो भी मैं पर्सनल उनसे मिला क्या, और उन्होंने मैंने पर्सनल मेरी एक एक चीज़ों को देखा कि तुम इमोशनल फूल हो, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है आंसर के अंदर होता है हम, क्योंकि हमारी सोसाइटी विलेज सोसाइटी, हम दिल से जुड़ते हैं, और आईएएस को ज़्यादा इसलिए उसके फोर्थ पेपर में इमोशनल इंटेलिजेंसी नाम का टॉपिक भी है, ज़्यादा इमोशन नहीं होना है।
हम्म। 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 करेक्ट। हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो ये बच्चों के साथ बहुत प्रॉब्लम है। मैं तो कहता हूँ जो नए बच्चे आते हैं उन्हें ऐसा मेंटर ढूंढना चाहिए कि जो उनको निखार सके, नहीं तो उनको इस प्रिपरेशन पे ज़्यादा नहीं, चार सौ पाँच सौ पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उनका बहुत ही एक डिप्रेस भी हो जाते हैं वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर यहाँ एकदम से बड़ी क्लास में आते हैं, नए नए बच्चे होते हैं, कंपटीशन इतना तगड़ा दिखता है, तो वो प्रिपरेशन करते करते ही हार मान लेते हैं, एग्जाम देने तक ही नहीं जा पाते हैं, उससे पहले ही वो हार जाते हैं।
हम्म। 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 <laughs> Correct. Coming to this point, अगर किसी बच्चे को एकेडमी ज्वाइन करना चाहिए, मतलब मेरे दोनों पक्ष है, मैं दोनों चीज़ों पे बात करना चाहता हूँ कि अगर कोई व्यक्ति सक्षम है और एकेडमी ज्वाइन करना चाहता है, उसको एकेडमी का चुनाव कैसे करना चाहिए कि ये एकेडमी मेरे लिए फिट है।
हम्म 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 हम्म
ऑन दी अदर हैंड, अगर कोई व्यक्ति है जो सक्षम नहीं है या एकेडमी ज्वाइन नहीं कर सकता है, उसको कैसे प्रिपरेशन किस अप्रोच से करना चाहिए।
हम्म
पहले हम बात करते हैं एकेडमी के ऊपर, किसी बच्चे को यूपीएससी के लिए एकेडमी किस पैरामीटर पे चूज करना चाहिए?
हम्म। बेसिकली कभी कोई पैरामीटर में सबसे पहले होता है आपका कि वहाँ स्ट्रेंथ कितनी है। मैं तो सबसे पहले हाँ स्टूडेंट की स्ट्रेंथ कितनी है।
स्टूडेंट का स्ट्रेंथ। हम्म।
अगर स्टूडेंट की स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है तो कोई मतलब ही नहीं है आपको ज्वाइन करने के लिए।
हम्म।
आप यूट्यूब चैनल देख लेना, सारे बड़े बड़े प्रोफेसरों के भी हैं वो देख लेना, क्योंकि आप भी वहाँ करो, ठीक है।
ठीक है।
फिर दूसरा स्ट्रेंथ कम होगी तो फिर कम्युनिकेशन टीचर से कितना अच्छा है, क्या होना चाहिए, कम्युनिकेशंस।
ठीक है। हम्म।
कम्युनिकेशन टीचर के साथ नहीं है तो आपका डिस्कशन व्यू ही नहीं बनेगा। बहुत अच्छे टीचर हैं, बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, अगर आप उनसे कम्युनिकेशन ही नहीं कर पा रहे हैं तो सीखेंगे क्या, है ना।
हम्म।
तो मेरा पैरामीटर तो ये होना चाहिए, अभी भी मैं बच्चे को बोलता हूँ वही कोचिंग चलो जिससे आपका टीचर का कम्युनिकेशन हो।
करेक्ट। हम्म। हम्म।
तीसरा मेरा है कि कौन सी कोचिंग में करंट अफेयर पढ़ाया जा रहा है, न्यूज़पेपर को एनालाइज को, एक कोई प्रॉब्लम को डिस्कस
हम्म।
हम्म।
किया जा रहा है। अब न्यूज़पेपर वो क्या होता है कि बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट क्या करती है, एनसीईआरटी पढ़ा रही है, लक्ष्मीकांत पढ़ा रही है।
हम्म।
लक्ष्मीकांत के वीडियो इतने यूट्यूब में हैं, अच्छे से अच्छे से ने डाल रखा है।
हम्म।
ज्योग्राफी के कोर के इतने वीडियो हैं, आप कहीं से भी पढ़ लोगे।
हम्म।
हमें प्रॉब्लम कहाँ आती है, इंप्लीमेंटेशन है, वो आपने जो बोला एग्जीक्यूट करने में, है ना, तो वो Current Affairs होना चाहिए।
हम्म।
वही कोचिंग क्या बोलती है, ये तो आप घर से करिए, बहुत बेकार है।
हम्म।
तो आपको Current Affairs पढ़ाना चाहिए और आंसर राइटिंग के पैटर्न सिखाए क्लास के अंदर ही कि हम इंट्रो कैसे लिखेंगे।
हम्म। हम्म।
बच्चा शुरू में आता है घबरा जाता है।
हम्म। हम्म।
मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जब मैंने फर्स्ट टाइम टेस्ट दिया था ना, तो ट्वेंटी क्वेश्चन में से मैंने बस सात क्वेश्चन लिखे थे।
हम्म। हम्म।
उस दिन ऐसा आ रहा था कि मैं क्विट कर दूँ।
ओके। हम्म।
अरे जब मैं सात क्वेश्चन लिख पा रहा हूँ तीन घंटे में, वो सोच सोच के लिख रहा हूँ, तो मेरे से कब मेरे को यूपीएससी का सिलेक्शन होगा? और मेरे साथ नहीं, मेरा नाइन्टी परसेंट में हमारे फ्रेंड्स थे जो उनने कभी आंसर राइटिंग नहीं करी, फिर वो कोर्स कंप्लीट होने के बाद करा हमने, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी, तो आधो लोगों ने टेस्ट ही नहीं दिए।
करेक्ट है। हम्म। हम्म।
तो ये प्रॉब्लम होती है। तो ये फोबिया सबसे बड़ा होता है आंसर राइटिंग। मैं कह रहा हूँ सबसे बिगेस्ट फोबिया होता है आंसर राइटिंग।
हम्म। आंसर राइटिंग
और अगर आंसर राइटिंग का फोबिया निकल जाता है, आप सोचो आपका कॉन्फिडेंस इतना बूस्ट हो जाता है, आपको ऐसा लगता है कि बस हो ही जाएगा, रैंक आ ही जाएगी, थोड़ा थोड़ा बस दिक्कत है, सब चीज़ कंट्रोल में है।
हम्म।
तो आपको क्लास में आंसर राइटिंग करो, कुछ नहीं है, बच्चों को फोबिया कैसे निकालना पड़ता है कि कोई क्वेश्चन उठाओ और उसको समझाओ कि उसका इंट्रो क्या लिखेंगे अपन, वहीं डिस्कस कर लो बॉडी कैसी होगी और कंक्लूजन कैसे होगा, और वो एक दो महीने की प्रैक्टिस में निकल जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो कोचिंग अगर वो करा रही है तो वो ज्वाइन करो।
करेक्ट।
इस तरह से अगर कोई कोचिंग करा रही है तो उसको ज्वाइन करो।
हम्म।
केवल आप लक्ष्मीकांत, पॉलिटी और ज्योग्राफी और History पढ़ने मत जाओ।
हम्म। हम्म।
आप कोचिंगों में जाते हैं, पॉलिटी भी नहीं पढ़ाते हैं, वो लक्ष्मीकांत भी से भी नहीं पढ़ाते हैं।
हम्म।
और आपको पता है कि आप किसी के भी नोट्स पढ़ लो, आप बड़ी बड़ी कोचिंग रोज वाजीराम, श्री राम, किसी के भी नोट्स पढ़ लो, आपको लक्ष्मीकांत पे ही आना है।
हम्म। स्टिक होना है।
हाँ।
हम्म। अच्छा, एक कल्चर है कोचिंग का, और अभी क्योंकि लॉकडाउन के बाद से बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया है, जब से एडटेक कंपनी इंडिया के अंदर बहुत बूम कर रही है, तो ऐसा देखा जाता है कि जो टीचर की रील्स ज़्यादा वायरल हो रही है, लोग जाते हैं उस अकेडमी के पीछे कि यार ये अकेडमी ज्वाइन कर लेता हूँ क्योंकि ये सर ज़्यादा पॉपुलर है, है ना।
हम्म। हम्म। हाँ।
और ये हर जगह हो रहा है, चाहे वो दिल्ली का मार्केट हो चाहे वो इंदौर का मार्केट हो, हर जगह पे ये चीज़ होती है कि जैसे ही कोई टीचर रील्स में आना स्टार्ट हो गया, मतलब उसकी कोचिंग के एडमिशन बढ़ जाते हैं।
हाँ।
It's a kind of marketing tactics जो टीचर्स और ये टीचर्स करते हैं कि जितना ज़्यादा स्प्रेड होगा, और वो जो रील्स में आ रही है वो जेनरिक बातें आ रही है, माँ बाप के ऊपर कोई बात हो गई, भाई के ऊपर कोई बात हो गई, इमोशनली बात हो गई, वो यूपीएससी का उस, उस रील से कोई लेना देना नहीं है, मतलब ना वो यूपीएससी का कंटेंट है, बस सिर्फ ये कि वो यूपीएससी के टीचर हैं जो आके कुछ बात कर रहे हैं और बच्चा उससे इन्फ्लुएंस होकर किसी अकेडमी में ज्वाइन करता है।
हम्म हम्म। हाँ। भाई के ऊपर बात हो गई, इमोशनली बातें हो गई, बात हो गई। उससे के जी। हाँ ना।
और ऐसा बहुत सारी अकेडमीज, बहुत सारे टेक प्लेटफॉर्म्स कर रहे हैं। आपका इसके ऊपर क्या अप्रोच है, इसके बारे में बताइए।
ये आपने तो बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा है मेरे से, मतलब इससे तो सारा बच्चा आजकल इन्फ्लुएंस हो रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
आप, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ टीचर, जितने भी फेमस टीचर है, किसी ने ही बताया कि यूपीएससी निकलती कैसे, आंसर राइटिंग करते कैसे।
हम्म, हम्म,
कि आपने बहुत सारा का देखा है कि जो आपका जो चैनल चल रहे हैं उसमें किसी ने भी एक टॉपिक पे यूपीएससी कैसे निकालेंगे, किसी ने बात करी है क्या?
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
जो आपने बोला जेनरिक बातें हो रही है ना, तो उससे बच्चा भाई ये रहता है, रिलेटेड करता है, उसको ईजी लगता है।
ठीक है। हम्म।
और जहाँ कोई टीचर ऐसे भी हैं जो जेनरिक बातें करते हैं, वो आप बताते हैं कि क्वेश्चन कैसे, तो वहाँ उस बच्चे को फील नहीं होता, उसको डिफिकल्ट लगता है।
हम्म।
बच्चा यूपीएससी करना भी चाहता है मगर माइंड पे ज़्यादा लोड लेना भी नहीं चाहता है।
हम्म। हम्म।
वो टीचर के अंदर भी एंटरटेनमेंट ढूंढ रहा है।
हम्म। करेक्ट।
क्या हो गया है आजकल, आजकल बहुत बड़ी मुसीबत हो गई है कि टीचिंग में बहुत बड़ा एक स्ट्रगल आ गया है कि आप जब तक एंटरटेनमेंट नहीं हो तो आप टीचर अच्छे नहीं हो।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
पहले ये देखा जाता था कि टीचर कंटेंट कैसा दे रहा है, एग्जाम में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पढ़ा कैसे रहा है।
हम्म। हम्म।
पहले कोई बच्चा क्लास में हंसता नहीं था ज़्यादा।
हम्म।
आजकल आप कोई भी क्लास में जाओगे तो आज मॉडल ये हो गया कि बच्चों को खुश रखो, जोक्स मारो, पढ़ना, भले एक लेक्चर आपका दो घंटे का है तो आपके एक डेढ़ घंटे तो जोक्स में जाना चाहिए, है ना।
हम्म। ठीक है।
तो इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम किसकी आ रही है?
हम्म।
स्टूडेंट की आ रही है। और वो स्टूडेंट की प्रॉब्लम क्यों आ रही है?
हम्म।
जो मैंने आपको बताया, ना सिलेबस देख रहा है, ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहा है, वही इन्फ्लुएंस हो रहा है।
हम्म। हम्म।
सिंसियर स्टूडेंट कौन सा इन्फ्लुएंस हो रहा है? आज जो रैंक निकाल रहे हैं वो किसी बोला है उनने कि हमने इसको फॉलो करा था, कि इसकी रील देखता था मैं, किसकी रील से मैं सीखा हूँ।
हम्म। हम्म।
वो किधर के देखते थे?
करेक्ट।
वेबसाइट। वो यूट्यूब का भी नाम नहीं लेते हैं, वो वेबसाइट से देखते हैं या टेलीग्राम चैनल बता रहे होंगे जिसमें टारगेट्स आते थे, जहाँ से कंटेंट मिलता था।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो ये नाइन्टी परसेंट जो एस्पिरेंट होते हैं वो इस तरफ जाते हैं, और जो सिलेक्टेड एस्पिरेंट होते हैं, जो सिलेक्शन ले रहे हैं, वो बस केवल कंटेंट पे जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो बच्चों को डिसाइड करना है। अब सोशल मीडिया है, हम क्या बोल सकते हैं बच्चों को क्या पसंद आ रहा है, मगर मेरे को कंटेंट पे फोकस करो।
हम्म। हम्म। And and what I feel is कि जितने भी एकेडमी फाउंडर्स बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम अगर कंटेंट डाल रहे हैं तो उनको ये चीज़ समझ में आ चुकी है कि एक मेजोरिटी ऑफ ऑडियंस है जो यूपीएससी की तैयारी करना चाहता है और उसको इन्फ्लुएंस होके ही तैयारी करनी है।
हाँ।
शायद मेजोरिटी ऑफ एस्पिरेंट वो लोग क्रैक भी ना कर पाएँ, लेकिन क्योंकि वो इन्फ्लुएंस होंगे और उसकी वजह से एडमिशन बढ़ेगा, उसकी वजह से वो कंटेंट और ज़्यादा फ्लड किया जाता है।
हम्म।
तो आई थिंक ये हर एस्पिरेंट को ध्यान रखना चाहिए।
हाँ, ये तो देखना ही चाहिए आप। और उसके लिए तो सबसे बढ़िया आप, आप कर रहे हैं, आप कितना अच्छा कर रहे हैं।
हम्म,
आप, मैं कह रहा हूँ कि आप उस कंटेंट को बता रहे हैं तो आप सारे आपके ब्रॉडकास्ट में टीचर्स भी ला रहे हैं, आप एस्पिरेंट भी ला रहे हैं, तो आपके ब्रॉडकास्ट को देख के समझ बच्चा समझ जाएगा कि किस रील की बात करिए किसी भी आपके टॉपर ने कि मैं उस रील से सीखा हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
सबने आपके कंटेंट पे ही बात करी है कि मैंने यहाँ से पढ़ा है, मैंने वहाँ से पढ़ा है, वहाँ का कंटेंट लिया है। अगर बच्चा आपके ब्रॉडकास्ट को ही देखेगा, समझेगा, तो ऑटोमेटिक उसको समझ में आ जाएगा कि रियल ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस है एक एवरेज पीपल के लिए।
हम्म, हम्म,
बाकी अगर आपको रियल एस्पिरेंट है तो रैंक निकालनी है तो आपको कंटेंट पे ही काम करना पड़ेगा।
काम करना पड़ेगा। वंडरफुल। अ, ऐसा कोई एस्पिरेंट है जिसको एकेडमी ज्वाइन नहीं करना है या वो नहीं कर पा रहा है किसी कारणवश, उसको तैयारी के लिए अप्रोच क्या रखना चाहिए?
अगर कोई ऐसा एस्पिरेंट है कि उसको तैयारी नहीं करनी है, मतलब उसको क्या तैयारी करनी है मगर कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं करनी है, तो वो, वो भी अच्छा है।
हम्म,
मैं कह रहा हूँ जो कोचिंग में जाने से ज़्यादा तो वो भी हार्ड वर्क कर लेगा।
हम्म,
बस उसको एक तलाश करना चाहिए कि कोई ना कोई उसको मेंटर मिल जाए हाँ, आसपास।
आसपास। हम्म,
या जैसे आप मेंटर चूज़ कैसे कर सकते हैं कि कोई कोई अगर आपका सीनियर है जिसने एक बार इंटरव्यू दिया चुका है, मैं तो मैं कर रहा हूँ एक एटलीस्ट एक बार इंटरव्यू दिया, मैं पीयर को भी नहीं मानता, एक बार इंटरव्यू दिया, अगर आप उनके गाइडेंस में भी काम कर लेंगे तो हो जाएगा, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर यार ऑनलाइन में अगर ऐसा देखेंगे कोई टीचर आपको प्रॉपर पर्सनल गाइड कर रहा होगा, है ना, उसको ले लें।
ठीक है। हम्म।
बस आपको एक मेंटर कर लोगे तो सोशल मीडिया इतना हेल्पफुल है, आपके पास इतना रिसोर्स है कि बस आपको वो बता दे कि क्या सही है और क्या गलत है, ऑटोमेटिक प्रिपरेशन हो गई।
हम्म।
मेहनत तो बच्चे को ही करनी है, बस उसको गाइडलाइन वाला बोला।
हम्म।
अगर किसी के पास मेंटर भी नहीं आ रहा है ना तो उसके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, फिर वो वो वाला काम हो जाता है, फेल होगा फिर सीखेगा, जो हमारे साथ हुआ है, है ना।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
फिर वो, वो ऐसा भी नहीं कि वो नहीं जाएगा, वो इनसे भी बेटर रहेगा कोचिंग वालों से भी।
हम्म। हम्म।
फेल होगा ठीक है, फर्स्ट अटेम्प्ट में होगा तो वो एनालाइज करेगा कि कहाँ मेरे से गलती चीज़ हुई, फिर से वो लगेगा, मगर उसको कोई मेंटर मिल जाएगा तो वो रॉकेट बन जाएगा।
हम्म। खुद से सीखेगा। हम्म। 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 करेक्ट।
तो ऐसा नहीं है, मिथ नहीं है कि कोचिंग ही जाना चाहिए। आपने बहुत सारा देखा है कि बिना कोचिंग के भी लोगों ने बहुत सिलेक्शन लिए हैं, नेट में सोर्स बहुत है, मगर आप, आप अब नया एस्पिरेंट है, आपको कैसे पता लगेगा कि ये कंटेंट सही है, कंटेंट गलत है?
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
आपने अभी ये ए बी सी डी भी नहीं पढ़ी, आप कैसे बता दोगे कि इस कोचिंग का कंटेंट अच्छा है, इस कोचिंग का कंटेंट अच्छा नहीं?
हम्म। हम्म।
ये हमारे जैसे बता पाते हैं। मगर मैं जब बुक शॉप पे जाता हूँ तो कम से कम मैं चार घंटे पाँच घंटे के बाद बाहर आता हूँ, क्योंकि मैं उसके दो तीन पेज हर बुक के पढ़ता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दो तीन पेज से मुझे पता लग जाता है कि इसका कंटेंट क्या है, और वही कंटेंट सिलेक्ट करके आपको देना चाहिए।
कैसा है? हम्म।
आपका मेंटर वो कंटेंट सिलेक्ट कर देगा, आपकी प्रिपरेशन और ईजी हो जाएगी।
हम्म। हम्म। करेक्ट। एंड अगर इसी में ऐड ऑन कर दूँ तो ऐसे एस्पिरेंट जिनके पास में कोई मेंटर नहीं है, तो हम हर एपिसोड के अंदर, हर वीडियो के अंदर हम डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देते हैं गूगल फॉर्म का, बच्चा उसको फिल कर सकता है।
जी।
साथ ही हमारे कमेंट सेक्शन में भी वो जब क्वेश्चन लिखता है तो हम लोग कोशिश ये करते हैं कि उसको मेंटरशिप कहीं ना कहीं कंटेंट के थ्रू मिल जाए।
हम्म,
अगर कोई एस्पिरेंट है, अब हम इस पे बात करते हैं कि किसी एस्पिरेंट को जब यूपीएससी में सिलेक्शन होता है नहीं होता है, क्योंकि सबको पता है कि सिलेक्शन बहुत कम लोगों का होगा, 0.01% है।
बहुत कम लोग, ये रियलिटी है। हम्म, हम्म।
अब कोई अगर ऐसा एस्पिरेंट है जिसका सिलेक्शन नहीं हो रहा है कंटिन्यूस 3-4 अटेम्प्ट के बाद भी, उसको यहाँ कैसे डिसीजन लेना चाहिए?
उसको देखना चाहिए किसी से सीनियर टीचर्स के पास जाके कि उसकी कमियाँ क्या हो रही हैं।
ठीक है। हम्म।
अगर उसको लगता है कि उसके अगर वो अपनी कमियों को ढूंढ नहीं पा रहा है, उसका रीज़न नहीं ढूंढ पा रहा है, मतलब ये मेरा लग रहा था, मुझे भी लग रहा था कि मैं रीज़न नहीं ढूंढ पा रहा था कि मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हो पा रहा है, तो फिर क्विट कर देना चाहिए।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
अगर आपको पता लग रहा है कि मैंने इतनी मेहनत करी और मेहनत कर सकता हूँ, तो फिर कंटिन्यू करना चाहिए। अगर आप रीज़न नहीं ढूंढ पा रहे हो कि मैंने पढ़ लिया, लक्ष्मीकांत भी पढ़ ली, मैंने एनसीईआरटी भी पढ़ ली, मैंने राइटिंग भी कर ली, मैंने सब कुछ कर लिया, फिर कहाँ मेरा दिक्कत है?
ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
मेरे साथ भी हुआ, मैंने चार अटैम्प्ट तक दिए, दो अटैम्प्ट मेरे पास और थे, मैंने क्विट कर दिया, क्योंकि मुझे लग रहा था कि कहीं ना कहीं मैं जो चीज़ चाहिए वो मैं फाइंड नहीं कर पा रहा हूँ, मैं अपनी कमी को ढूंढ नहीं पा रहा हूँ कि मुझे और कैसे इम्प्रूव होना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हार्ड वर्क था, हार्ड वर्क भी कर लिया मैंने, तो कभी कभी ये रहता लक ही अच्छा नहीं है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
तो अगर आपको रीज़न नहीं मिल रहा है तो फिर आपको क्विट कर देना चाहिए। अगर रीज़न फाइंड कर रहे हो तो फिर तो उसमें सुधारने का चांस है, और सुधारने का चांस है तो सक्सेस के भी चांस है, है ना।
हम्म। करेक्ट है। करेक्ट।
तो बस मेरा यही है कि आपको रीज़न फाइंड करो, अगर रीज़न नहीं मिल रहा है तो क्विट करो, और मिल गया तो सुधारो। और जहाँ तक सुधारोगे वो एंड नहीं होता है सिलेक्शन।
हम्म।
अगर आप गलतियाँ सुधारोगे तो एक दिन बेटर पर्सन बनते ही हो।
हम्म।
कोई भी परफेक्ट नहीं है ना, मैं हूँ और आप हैं, हम हमेशा गलतियों से सीखते हैं।
करेक्ट। हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो वो आपको मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप क्विट करना मेरे लिए बेस्ट है, क्योंकि अगर आपको रीज़न नहीं मिल रहा तो क्विट कर लो, क्योंकि इस एक तरह से यूपीएससी में भी एक जाल है, एडिक्शन है, वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
और वो मेरे लिए भी इमोशनली रहता है, क्योंकि हम छुटता नहीं है।
करेक्ट। हम्म।
इतनी मेहनत कर ली, बच्चा ये सोचता है कि मैंने इतनी तो सब कर लिया, बस थोड़ा सा और कर लूँगा तो निकल जाएगा।
हम्म, निकल जाएगा।
तो आपने ये सही पूछा है कि गलती पता लगे तो ठीक, नहीं पता लग रही है तो क्विट करना बेटर है।
हम्म। दो चीज़ों पे मुझे बहुत इंपॉर्टेंटली बात करना है, क्योंकि Current Affairs के I feel कि मैंने जितने लोगों से Current Affairs पढ़ा है, I can call you a Current Affairs king.
हम्म। <laughs> Thanks.
तो Current Affairs newspaper कितना इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए?
हाँ, यूपीएससी के लिए मुझे लगता है सबसे ज़्यादा आजकल न्यूज़पेपर ही इंपॉर्टेंट है। हम लक्ष्मीकांत भी पढ़ते हैं तो वो भी क्या के लिए पढ़ रहे हैं, न्यूज़पेपर के लिए पढ़ रहे हैं, है ना।
हम्म।
जैसे हम क्रिटिज्म करते हैं, गवर्नमेंट को करते हैं, अगर आप किसी गवर्नमेंट को क्रिटिज्म करो तो आपको पहले कॉन्स्टिट्यूशन समझना जरूरी है।
हम्म।
आपको ऐसा नहीं होता है यहाँ कि मेरे को अच्छा लग रहे हैं मोदी जी, मुझे मोदी जी ख़राब लग रहे हैं, ये आपका मन का नहीं है, मुझे ट्रंप अच्छा लग रहा है तो बिडेन बेकार लग रहा है।
हम्म।
यहाँ रीज़न चाहिए क्रिटिज्म करने के लिए भी, और वो है कॉन्स्टिट्यूशन।
हम्म।
तो हम पूरी जो ज्योग्राफी और ये सब पढ़-, पढ़ते हैं वो Current अफेयर को समझने के लिए।
ठीक है। हम्म।
आपने देखा इन्वायरमेंट से आप जी एस थ्री का प्रॉब्लम देख रहे हैं, जी एस टू में देख रहे हैं, सारी प्रॉब्लम, इथिकल प्रॉब्लम सब देख रहे हैं, वो सब न्यूज़पेपर में ही उसका सोल्यूशन।
ठीक है।
पहला मेरा रीज़न है न्यूज़पेपर पढ़ने से मल्टीपल एंगल मिलते हैं, और वो यूपीएससी में बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
जैसे बच्चा मेरे से पढ़ रहा है तो मेरा ही एंगल उस पर जाएगा। आप, मैंने कंटेंट लिखा मैगजीन में तो मेरी, मेरी सोच का कंटेंट आएगा, कंटेंट का भी वही होता है, तो उसको कौन सा व्यू मिला, बस मेरा।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
यहाँ एडिटोरियल में मल्टीपल आते हैं, लेफ्टिस्ट भी आते हैं, राइटिस्ट भी आते हैं, हमें दोनों का ओपिनियन जरूरी है, सेंट्रलिस्ट का भी ओपिनियन जरूरी है।
हम्म।
तो मल्टीपल एंगल्स आने से आपकी डाइवर्सिटी बहुत बढ़ जाती है सोचने की, ठीक है ना।
हम्म। ठीक है।
दूसरा केस स्टडी आती है, जैसे अभी कोई भी डिजास्टर होता है, उत्तराखंड में फायर लग गया है, रीज़न क्या है, तो वो केस स्टडी में भी हेल्प होता है, है ना।
हम्म। ठीक है।
फिर आपको यहाँ से सोल्यूशन भी मिलता है।
हम्म।
फिर एक और है, यहाँ सी सेट की भी तैयारी हो जाती है। जो पैसेज आप पढ़ते हैं वो एडिटोरियल से ही होता है।
ओके। हम्म। हम्म।
और जितना भी आप देख रहे हैं आपका कोर रहता है, कोर के बाद आपको लगता है कि मैं रिवीजन कैसे करूं, आप रोज़ Current Affairs पढ़ो, रिवीजन हो जाएगा, आपका इकोनॉमी का भी रिवीजन हो जाएगा, पॉलिटी का भी हो जाएगा, ज्योग्राफी का भी हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं वर्ड आते हैं इकोनॉमी के टर्म्स में, तो अब वो क्लियर हो रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है आपका रिवीजन हो रहा है।
ठीक है। रिवीजन हो रहा है।
इस बार कॉलर रिलीफ के बारे में क्वेश्चन आया था, फोर्थ मास बीचिंग हुई है, तो वो पूरा ज्योग्राफी हो गया, इन्वायरमेंट भी हो गया, है ना।
हम्म। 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 करेक्ट। हम्म।
तो आपको ये देखना है, पहले ये पेपर पढ़ते टाइम बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ता है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये भी इंपॉर्टेंट है।
हम्म। राइट।
वो नॉलेज कहाँ से आता है? अगर आपने सिलेबस देख रखा है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख रखे हैं तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आता है ये मेरा काम का है, ये मेरा काम का नहीं है।
हम्म।
अभी चुनाव चल रहे हैं तो मुझे बस इलेक्शन कमीशन देखना है, किसने क्या बोला मुझे कोई मतलब नहीं, इलेक्शन कमीशन क्या एक्शन ले रहा है, हाँ, और वो किस पावर से वो एक्शन ले रहा है, वो मेरे लिए मैटर करता है।
करेक्ट। हम्म। हम्म। वो मैटर करेगा। हम्म।
अब मैं आपको बेसिक समझा देता हूँ, बहुत ही ईजी है।
हम्म।
इस बार का प्रेडिक्शन क्वेश्चन भी है। अब इलेक्शन कमीशन पहले क्या होता था, मसल पावर होता था और मनी पावर चलते थे इलेक्शन के इशू में।
हम्म।
इस बार एआई आ गया, fake deep fake videos, social media.
ठीक है। हम्म। correct.
अब इलेक्शन कमीशन के लिए चैलेंजेस मनी और पावर नहीं है, वो मसल पावर नहीं है, एआई हो गया। अभी तक एआई के लिए किसी ने रूल्स नहीं बनाया।
हम्म।
मतलब आपको मैं कहता हूँ ऐसे डार्कनेस है जहाँ कोई देख ही नहीं रहा है, वो यूपीएससी पूछती है आपसे ना एआई के लिए ना साइबर एआई के लिए कोई रूल्स बनाए।
हम्म। हम्म।
अभी ये जनरेटिव एआई आप देख ही रहे हैं, डीप फेक वीडियो देख रहे हैं, उसके लिए कुछ हुआ ही नहीं है।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो उस टाइप के क्वेश्चनों को वो पूछेगा, मतलब पहले से अप्रोच रखता है।
पूछेगा।
अभी गवर्नमेंट ने कुछ चालू ही नहीं करा, उससे पहले ही वो स्टार्ट करा।
हम्म।
तो इस टाइप का यूपीएससी आपको पैटर्न देता है और उसमें जहाँ कुछ हो नहीं रहा है, संभवता है कि फ्यूचर में होगा, उसके बारे में भी अभी पता लग जाता है।
हम्म।
और यूपीएससी के मेजर क्वेश्चन आगे के ही होते हैं कि आगे क्या होने वाला है।
हम्म।
अब जैसे हाइड्रोजन एनर्जी करेगी कि या फिर आपकी न्यूक्लियर प्लांट प्लांट करेगा कि ईवीएम करेगा, तो उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं ये।
हम्म।
तो उसके आपके फ्यूचरिटिक सोच को भी बिल्डअप कर कौन करता है आपका न्यूज़पेपर।
हम्म।
मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ कि लोग मैगजीन बोलते हैं, मगर मेरे को लगता है मैगजीन में क्या होता है, कोई भी कंटेंट एक बार में आ जाता है, एक बार में आ गया तो मुझे उसको याद करना है।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
न्यूज़पेपर में एक वीक तक आता है, ऑटोमेटिक इनहेल हो जाता है, बाय डिफ़ॉल्ट आपको इनहेल हो जाता है, मतलब आप अंदर ही समा जाता है आपके अंदर।
करेक्ट। हम्म, बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। हम्म। हम्म।
रोज़ तो आ रहा है, पढ़ते पढ़ते उसको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म, करेक्ट है।
और मैं मैगजीन पढ़ूँगा तो वो एक पेज में डिटेल देगा पूरे मंथ की, उसको तो फिर मुझे याद
हम्म। करेक्ट है।
करना है।
अच्छा, आंसर है, नोट्स मेकिंग स्ट्रेटजी के बारे में भी बता दीजिए। मुझे ये लगता है कि जब मैं प्रिपरेशन, जिस स्ट्रेटजी से मैंने प्रिपरेशन किया और कुछ टॉपर से जब बात किया, कुछ टीचर से जब बात किया, तो मुझे ये फिगर आउट किया और मैं अपने नोट्स उस तरीके से बनाता था कि मैं कभी भी एक बार पढ़ के नहीं बनाता था, कम से कम मैं चार से पाँच बार उसको पढ़ता था ताकि एटलीस्ट उसको बार बार पढ़ने में वो प्रिसाइज हो जाए और कम हो जाए, और फिर मैं नोट्स बनाता था।
हम्म हम्म हम्म।
कई सारे एस्पिरेंट को मैंने देखा है जो पहली बार पढ़ के ही नोट्स बनाना स्टार्ट कर देते कि एक बार पढ़ा और सीधे नोट्स बना दिया। नोट्स बनाने की सही अप्रोच आपके अकॉर्डिंग क्या है?
मैं आपको बताता हूँ सही अप्रोच, जैसा आप बता रहे हैं कि दो तीन बार पढ़ के नोट्स बनाया है, है ना।
हम्म। ठीक है। हम्म।
मेरे हिसाब से क्या होता है, जो पहली बार में नोट्स बनाता है वो एग्जाम तक काम के ही नहीं है। हाँ, और मैं उसको गलत भी नहीं बोलता हूँ कि नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि आदमी अगर पढ़ रहा है और लिख रहा है तो सिक्सटी परसेंट तो उसको वहीं याद हो गया है, है ना।
ओके। हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
और मैं कहता हूँ हर साल के बाद नोट्स चेंज होते हैं।
हम्म।
कि जैसे जैसे आपका नोट्स का मतलब क्या है कि जो मुझे याद नहीं आ रहा वो लिखना है, है ना।
ठीक है। हम्म।
हर साल के बाद आपके नोट्स चेंज होंगे। आप शुरू में जब प्रिपरेशन करते हैं तो आपके लिए सब कुछ नया होता है।
करेक्ट। हम्म।
अगर मैं आपको अभी शुरू में एनसीईआरटी के नोट्स बना दूंगा तो आप पूरी एनसीईआरटी लिख के ले आते हैं बच्चे, है ना, क्योंकि उसको सब कुछ नया लिख रहा है।
करेक्ट है।
मगर आपने जैसे कहा ना, दो तीन बार पढ़ने के बाद उसको प्रिसाइज कर लेता है कि कुछ टर्म्स तो हमें पता ही है, वो कभी हम भूल सकते ही नहीं है, तो वो नोट्स बन जाता है।
हम्म। हम्म, सकते हैं। हम्म।
और उसके बाद आप वो दो तीन साल अगर एक अटेम्प्ट दिया है, फिर सेकंड अटेम्प्ट में आप जाएंगे तो उस नोट्स के भी नोट्स निकाल लेंगे, क्योंकि आपको धीरे धीरे वो चीज़ों की, जैसे कहते हैं ना टॉपर के नोट्स पढ़ना चाहिए, बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
टॉपर ने अपना नोट्स बनाया है, उसको जो बेसिक आता था उसने वो नहीं लिखा है।
हम्म। करेक्ट है।
आपने भी ये बोला ना कि मेरे को जो बेसिक आएगा मैं नहीं लिखूंगा, तो उसके नोट्स क्यों पढ़ रहे हो आप?
देखो। हम्म। हम्म।
नोट्स आपके ही होते हैं कि आपको जितना पढ़ेंगे उसके बाद उसको प्रिसाइज करना है।
करेक्ट।
और धीरे धीरे कुछ कुछ बच्चे तो ऐसा करते हैं, पॉइंट लिखते हैं, बस वर्ड लिखते हैं, उन्हें मालूम है अंदर की स्टोरी तो मुझे पता है, मेरे को किसी को एक्सप्लेन करना है, क्योंकि आपकी कोचिंग नोट्स नहीं है वो, वो पर्सनल नोट्स है।
हम्म। करेक्ट है। हम्म। करेक्ट है।
हाँ, मैं कोचिंग नोट्स रहते हैं तो मुझे तो पूरी डिटेल देनी पड़ेगी, और रिवीजन पे और आखिरी टाइम पे आपके पर्सनल नोट्स काम आते हैं सिलेक्शन पे, क्योंकि उसी नोट्स के दम पे आप रिवीजन फटाफट करते हैं और एक मिनट में आपका सारा कोर्स कंप्लीट हो जाता है और एक मोटिवेशन भी मिल जाता है, अरे मेरा कोर्स कंप्लीट होता है, कॉन्फिडेंस।
हम्म। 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 कंप्लीट है। हम्म।
तो आपने जो स्ट्रेटजी बताई है कि बार बार पढ़ो फिर उसके बाद नोट्स बनाओ।
हम्म।
पहली बार में कोई वो बनाते हैं तो उनको अभी मैं बुरा नहीं कहता हूँ, क्योंकि उससे भी क्या होता है, रिमेम्बरिंग करने की, याद रखने की प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है सिक्सटी परसेंट।
ठीक है। हम्म। हम्म।
मगर वो नोट्स मैं पहले ही कहता हूँ, अगर आपने पहले बनाया ना तो आखिरी टाइम तक काम नहीं आएंगे।
ठीक है। हम्म।
आखिरी टाइम तक जाते जाते आपको उसको उन नोट्स के भी नोट्स बनाना वो और स्ट्रिप करना पड़ेगा।
हम्म। उसको वा- और क्रिस्प करना पड़ेगा।
फिर आपको क्या लगता है कि अभी तो आपने एनसीईआरटी बन के बनाया, अब करंट अफेयर कहाँ डाला आपने,
हम्म। हम्म।
कुछ नया आ गया तो वो कहाँ एड करा, तो वो तो बाद में धीरे धीरे एड ऑन होता रहेगा।
करेक्ट। होते जा रहा है। हम्म, नाइस। हर्ष भैया, बहुत सारी बातें हुई आपसे इस पॉडकास्ट में, आई एम श्योर कि पूरी ऑडियंस जो है इस पॉडकास्ट को अब तक एंजॉय कर रही है। आई फील कि इस पॉडकास्ट के थ्रू बहुत सारे इंसाइट्स उनके लाइफ में एड ऑन हो रहे होंगे।
जी।
जो नोट्स बनाने का हमने स्टार्टिंग बोला था वो नोट्स बन रहे होंगे। बट हमने बहुत सारी चीज़ों की बात किया। अब दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ। सबसे बड़ी चीज़ कि जब बच्चा कंसिस्ट-, कंसिस्टेंट होकर तैयारी करता है, एक लंबे समय तक आप तैयारी करते हो, पर यूपीएससी का सिलेबस इतना वास्ट है कि उसका रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
अगर रिवीजन नहीं किया तो इतनी ज़्यादा नॉलेज को आप रिटेन नहीं कर पाओगे।
जी। रिटर्न नहीं कर पाए।
रिवीजन की अच्छी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, कितने टाइम में किसी एस्पिरेंट को रिवीजन करते रहना चाहिए?
बेसिकली रिवीजन की सबसे अच्छी स्ट्रेटेजी क्या है कि अगर आप कोई चीज़ को टॉपिक है, ठीक है ना, आपने पॉलिटी उठाया, तो मैं कहता हूँ कि आपने अगर लक्ष्मीकांत पाँच छः बार पढ़ चुके हो, पाँच से सात बार पढ़ चुके हो, तो उसकी जगह आप उसे सेक्शनल टेस्ट लगाओ।
हम्म, ठीक है। हम्म, ओके।
मेरा ये तरीका रहता है।
ठीक है। हम्म।
मतलब क्या होता है, ऑटो माइंड पे माइंड चल जाता है।
हम्म।
मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूँ जो दो तीन अटेम्प्ट दे चुके हैं, ठीक है ना।
ठीक है।
ये बिगनर की बात नहीं है, बिगनर को तो पहले दस पंद्रह बार तो लक्ष्मीकांत पढ़नी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या होता है जब ऑटो माइंड में आ जाता है, जैसे मैंने अगर पार्लियामेंट पढ़ रहा हूँ, उसके आगे वाली टर्म मुझे ऑटोमेटिक मेरे दिमाग में आ रही है, तो उससे मुझे कोई कोई नया शब्द नहीं मिलता है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो आप लगाओ टेस्ट, टेस्ट लगाने के बाद जो क्वेश्चन गलत हो रहे हैं उस टॉपिक को जाके पढ़ो, बस।
हम्म। ठीक है। हम्म।
या आपने टेस्ट लगाया तो आपके पार्लियामेंट के ये वाले टॉपिक को गलत हुआ या प्रेसिडेंट का ये क्वेश्चन गलत हुआ, तो उसी को चीज़ को उठा उठा के पढ़ो।
हम्म। हम्म।
और तो हर सेक्शनल टेस्ट लगाओ, रिवीजन करो, पहले एक बार पढ़ लो, फिर सेक्शनल टेस्ट लगाओ, फिर उस गलती को देखो कि मेरे से पढ़ने के बाद भी गलती कहाँ हो रही है।
टेस्ट लगा। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे करके आपका कोर बहुत मजबूत बन जाता है। कितनी बार गलती होगी एक टॉपिक पे, कितनी बार गलती होगी, मैं बोल रहा हूँ दो बार, तीन बार, चार बार, है ना, पाँच दस बार अगर आपने टेस्ट लगाया तो एक बार तो कमांड ये हो जाती है कि गलती होती ही नहीं है।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म।
मेरे जब मैं प्रिपरेशन करता था यही स्ट्रेटजी से, मैं विज़न का भी टेस्ट देता था, बाकी है ना, बेसिकली विज़न टेस्ट सबसे ज़्यादा फेमस है सेक्शनल के लिए, तो मैं भी वो भी देता था।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो उसमें हम नाइन्टी नाइन्टी क्वेश्चन राइट करते थे, हंड्रेड में से नाइन्टी क्वेश्चन मेरे राइट होते थे।
हम्म।
फिर भी हमें गुस्सा आता था, अरे दो क्वेश्चन गलत हो गए।
हम्म।
और ये मेरे को आपको बताऊं, ये मैंने हार्ड वर्क करके आज भी बच्चों से करवाते हैं। सेक्शनल टेस्ट कम करने पे कम से कम मैंने एक सब्जेक्ट के सौ से डेढ़ सौ टेस्ट दिए होंगे, मतलब वो दो साल के अंदर हो जाते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
आप दो हर टाइम पे पढ़ने के बाद प्रिपरेशन हो गई है तो आप एक वीक पर टाइम रखो, चार दिन में मैं पॉलिटी खत्म करूँगा, मैं उसके तीन सेक्शनल टेस्ट जरूर दूंगा।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
और टेस्ट देना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक चलन भी एक बहुत बेकार हो गया है कि टेस्ट देने हैं। अरे टेस्ट देने से कुछ नहीं होता है, टेस्ट का एनालाइज सबसे इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म। हम्म।
आप जैसे होता है ना आजकल एक नया हो गया है, टेस्ट देते हैं हम, टेस्ट देते हैं। अरे टेस्ट देने से कुछ नहीं होता, नंबर आने से कुछ नहीं होगा। नंबर जीरो भी आ रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है मेरे को, या नाइन्टी भी आ रहा है तो कोई ये नहीं हो रहा कि आपने विजन का टेस्ट दे लिया आपको नाइन्टी आ रहा है तो यूपीएससी में सिलेक्शन हो जाएगा, ये मिथ भी गलत है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
आपको उसका एनालाइज करना है कि आप कहाँ गलती कर रहे हो और क्यों कर रहे हो और आपने उस टाइम क्या सोचा था, है ना।
ठीक है।
आपकी सोच ठीक करनी है बस। तो आप सेक्शनल टेस्ट करो, रिवीजन करो और टेस्ट के थ्रू रिवीजन करो। मेरे को वो बेस्ट लगता है क्योंकि बार बार अगर रिवीजन भी करते रहोगे मगर आपको अपनी गलती नहीं दिखती है।
हम्म। हम्म।
पढ़ने बैठते हैं तो गलती नहीं दिखती, वो एक फ्लो गो फ्लो हो जाते हैं हम, ऑटो माइंड में चालू हो जाता है।
करेक्ट।
मतलब मेरे को ऐसा लगता है, मेरे को मेरा तो लक्ष्मीकांत तो मैंने पढ़ना ही छोड़ दी थी उसके बाद, क्योंकि ऐसा लगता था कि उसमें पढ़ने बैठता था तो ऐसा लगता था पता है, वो टेस्ट देने से पता लगता है।
हम्म। पता है। हम्म।
आज भी अपने बच्चों को मैं प्रैक्टिस कराता हूँ, टेस्ट दे के ही करवाता हूँ, तो उससे आपका रिवीजन भी हो जाता है और आपको गलतियाँ भी पकड़ में जाती हैं।
हम्म।
ये सबसे बेटर तरीका है सेक्शनल टेस्ट देने का।
And what do you feel कि जब आप टेस्ट देते हो, जैसे आपने बोला कि टेस्ट देने से फ़र्क नहीं पड़ता, उसको एनालिसिस करने से फ़र्क पड़ता है कि आप क्या सही क्या गलत कर रहे हो।
हम्म हम्म
और I feel कि टेस्ट देने से आपकी परफॉर्मेंस भी ट्रैक हो जाती है कि आप सही तरीके से उस कॉन्सेप्ट को ख़त्म कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, या उससे समझ आपकी कितनी बनी है।
हम्म जी कितनी बन रही है?
बिगनर के बारे में बात करते हैं, अगर कोई बिगनर का बिगनर एस्पिरेंट है जो जिसको एक साल डेढ़ साल हुआ है अगर स्टार्ट किए हुए, तो उसको रिवीजन कैसे करना चाहिए उस बारे में बताओ।
हम्म। उसको रिवीजन हर सैटरडे संडे करना चाहिए। जितना भी उसने अगर वो वीक में पढ़ा है उसे एक दिन तो रिवीजन जरूर रखना चाहिए और उसे कंटिन्यू करना चाहिए, मतलब उसको ना बर्डन नहीं बनाना चाहिए।
ठीक है। हम्म। हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
क्या होता है कि आप अगर कंटिन्यू कंसिस्टेंस काम नहीं करते हो तो आपका रिवीजन भी छूटता जाता है, फिर वो पहाड़ बन जाता है, फिर आपकी ग्रेप से वो बाहर हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
आपने एक वीक पढ़ा, संडे को रिवीजन कर दिया, और जैसे जैसे आपकी प्रिपरेशन बढ़ती जा रही है तो फिर वीक में दो दिन रिवीजन रखो।
ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म। ओके। हम्म।
हाँ, जैसे जैसे प्रिपरेशन बढ़ रही है रिवीजन, मैं कह रहा हूँ बेसिकली सिलेक्शन ये है कि हम, आप बताइए कट ऑफ कितना गया, सेवेंटी फाइव है ना, तो कितने क्वेश्चन ठीक करने थे उसमें आपको, thirty seven, thirty eight, nine question right करने थे।
हम्म। सेवेंटी फाइव। हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो आप एटी क्वेश्चन राइट और आप ट्वेंटी के पीछे क्यों जा रहे हो जो बहुत ही यूनिक है।
हम्म।
मेरा तो ये है कि पहले से बोलो ना, उस पर जाना ही नहीं है।
करेक्ट है। हम्म।
आप तो इतने क्वेश्चन छोड़ रहे हो, जनरल क्वेश्चन एटी क्वेश्चन तो आपको है ना जो आपके इस कोर्स सिलेबस से कंप्लीट हो रहे हैं, वो जो ट्वेंटी है जो बहुत एक्सेप्शन आते हैं उनके पीछे बच्चा प्रिपरेशन करता है।
हम्म। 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 करेक्ट।
मैं तो बिगनर को ये सिंपल सा बोलता हूँ, मैं बिगनर के लिए तो यही बोलता हूँ कि उस एटी को तो उस ट्वेंटी को छोड़ो आप, उसके बारे में सोचना नहीं है।
हम्म। हम्म।
जो ज़्यादा डिफिकल्ट है, मैं बताऊँ, मैं इतनी चीज़ें पढ़ूंगा और मुझे मालूम है इसमें से एक ही क्वेश्चन आ रहा है, उसको मुझे नहीं करना है, मुझे जो एटी है उसको इतना स्ट्रॉन्ग करना है कि उसमें से मेरा नंबर नहीं कटे।
हम्म।
ये होती है स्मार्ट पढ़ाई।
करेक्ट।
और बिगनर करता ही नहीं है।
हम्म।
नए बच्चे क्या करते हैं, सब आना चाहिए। अरे यूपीएससी में सब नहीं आ सकता।
हम्म। हम्म।
आप टॉपर से भी बात बोलो, वो वही स्मार्ट, उनने भी बोला था कि मैंने करंट अफेयर का वेटेज नहीं था, मैंने तो कोर का ज़्यादा कर लिया था, करंट अफेयर बाद में मैंने कम कम ऊपर देख के भाग गया था मैं, क्योंकि वो स्ट्रेटेजी होती है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
वो नहीं चाहते, वो नहीं चाहते हैं कि ऐसा पोर्शन देखूं जिसमें से बहुत ज़्यादा हार्ड मेहनत करनी पड़े, ऐसा पोर्शन देखूं कोर जिसमें से मेरा नंबर नहीं कटे।
हम्म। हम्म।
और सिलेक्शन का चांस एक ही है, सबको आता है, ऐसा नहीं है टॉपर आया था उसको ज़्यादा आता है, जिसका सिलेक्शन प्री में नहीं हुआ उसको भी आता है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
बस इन दोनों में एक ही फ़र्क होता है प्री में कि कौन आते हुए क्वेश्चन को गलत नहीं करता है, बस एक ही है।
हम्म। हम्म। करेक्ट है।
सक्सेस प्री का है कि आते हुए क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए, उसको मैं बोलता हूँ सुसाइड।
हम्म। हम्म।
मतलब अब आपने अगर आते हुए क्वेश्चन गलत कर लिए तो आपने सुसाइड किया है और आपका सिलेक्शन हो ही नहीं सकता है।
हम्म।
जैसे आपने पॉलिटी के क्वेश्चन आपको आया और आपने गलत कर दिया, पूरी दुनिया सही करेगी, आपने गलत कर दिया, वहीं पीछे हो गए, कोई क्वेश्चन पीछे हो गए।
हम्म। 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 अब एक नंबर एक क्वेश्चन तो पीछे हो गया।
तो मतलब आपको आते हुए करनी है ना, और जो कोर है उसी पे फोकस रहो।
हम्म। हम्म।
नए जो यूनिक क्वेश्चन है उसको ढूंढने की कोशिश मत करो, क्योंकि कट ऑफ पहले कम जा रहा है, फिफ्टी से ऊपर गया ही नहीं, और एटी का अगर हमने कवर कर लिया है तो मैं ट्वेंटी पे फोकस नहीं करता हूँ बिगनर के लिए, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
फिर आप टू थ्री आउट टाइम हो गए आपकी, अगर अंदर हो गए, जैसे आपने आदित्य सर ने ये बोला कि मैं आईपीएस बन गया था, फिर मैंने देखा था कि कौन से सब्जेक्ट में मेरा नंबर कम आ रहे हैं, तो उसकी वो ट्वेंटी की प्रैक्टिस फिर वहाँ होती है।
हम्म। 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 और तब रैंक बढ़ती है।
हाँ, फिर वो आप एक बार अंदर आ जाते हो, फिर आप ये देखते हो कि फिर को मुझे ट्वेंटी कैसे कवर करना है।
हम्म।
तो बिगनर के लिए मेरा है एटी पे काम करो, अंदर जाओ, कॉन्फिडेंट अलग आएगा, कॉन्फिडेंट आएगा।
हम्म। ठीक है। हम्म।
फिर दूसरा, हमारे जैसे मेंटर की भी जरूरत नहीं, मल्टीपल मेंटर मिल जाएंगे तुम्हें वहीं, जो खुद ही सिलेक्ट होते होते हैं। तो वो उनने भी बताया कि आदित्य सर ने यही बोला था कि मेरे इथिक्स में का नंबर कम आया था, जिसके इथिक्स के नंबर थे तो उससे मैंने स्ट्रेटजी ली थी, गाइडेंस ले लिया था। उन्हें कोई कोचिंग से गाइडेंस नहीं लिया, वो आपके आसपास वालों से ही गाइडेंस मिलता है जो सिलेक्ट हो।
हम्म। हम्म।
किसी का ऐसे में हुआ तो ऐसे का उनने ले लिया, उनने इस बार टॉप मार दिया, वो अपनी गलती सुधार ली।
हम्म।
तो पहले आईपीएस थे और अब आईएएस हो गए। और आपने हर बंदे को देखोगे आईएएस, आईपीएस से आईएएस बनते कितने बन रहे हैं, हर टॉपर को हम देख रहे हैं तो वही हो रहा है।
हम्म। करेक्ट है। हम्म, इस बार देखा गया है तो काफ़ी बड़ा एक ट्रेंड मिला है, मैक्सिमम आईआईटीएन है, फिर उसमें से भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो स्टेट पीसीएस में ऑलरेडी सिलेक्टेड थे, वो लोग यूपीएससी में आए हैं, तो एक ये नंबर भी काफ़ी बड़ा है।
हम्म हम्म।
एक इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके बारे में मुझे बात करना है कि कई सारे ऑफिसर्स को हमने देखा है रिसेंटली दो आईआरएस ऑफिसर्स ने रिज़ाइन किया है अपनी पोस्ट से, कुछ आईएएस ऑफिसर्स ने रिज़ाइन किया है, कोई पढ़ाने में आ गया है, किसी ने करियर स्विच कर लिया है। वो switching, what do you feel about this कि इतने ज़्यादा कोई टॉपर, क्योंकि जब आप तैयारी कर रहे होते हो तब आपका सपना होता है वो बनना, बनने के बाद कई सारे लोग रिज़ाइन कर देते हैं, उसके पीछे का रीज़न आपको क्या लगता है?
उसके पीछे का रीज़न क्या होता है? मिथ।
हम्म।
आपको लगता है कि आईएएस बनने से पूरी दुनिया की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, वहीं से तो स्टार्टिंग होती है प्रॉब्लम की, मतलब प्रेशर से लेके सबके लेके।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
अनअकैडमी में भी आपने देखा है, अनअकैडमी जो फाउंडर हैं, हैं रोमन सैनी जी, उनने भी तो क्विट करा, उनने तो सभी लिया था।
हम्म। हम्म, रोमन सिंह। हम्म।
तो उसके बाद क्या होता है कि उस सिचुएशन में आप हैंडल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो प्रेशर भी अलग रहता है, है ना।
हम्म।
आप पॉलिटिकल प्रेशर अलग होता है, ऑफिस प्रेशर अलग होता है, गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी भी अलग रहता है। आपको लगता है इससे बेस्ट मैं और कहीं कर सकता हूँ, तो आप क्विट कर लेते हैं, पढ़ाने में अच्छा लग लेता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मैं कह रहा हूँ कोर थॉट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप किसके लिए जा रहे हैं। और जो कोर थॉट वाले जाते हैं कि मुझे समाज से वही करना है, मेरा काम यही है, वो फिर वो प्रिपरेशन इस स्ट्रेटजी में भी, भी टिक के काम करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप बेटर लाइफ देखते हो तो उससे भी कहीं बेटर लाइफ का ऑप्शन मिलता है तो आप स्विच कर लेते हो।
ठीक है। हम्म। हम्म।
ये मेरा पर्सनल है कि आप बेटर लाइफ की तलाश में रहते हैं, वो ही स्विच करता है।
ठीक है। हम्म।
अगर वो कोई इथिकल वो ये बोल रहेगा कि मैं समस्या के एम्पैथी जो वर्ड बोला था, मेरे को जनता का देखना है, वो स्विच नहीं करता है।
हम्म। हम्म।
मैं देख बहुत सारे आईएएस को भी देखा है जो बहुत बेकार कंडीशन में भी रह रहे हैं, फिर भी रह रहे हैं, मगर उनको काम करने की इच्छा है, मगर वो कर रहे हैं, है ना।
हम्म। करेक्ट।
तो अपन ऐसे नहीं जज कर सकते, मगर ये बेटर लाइफ की रहता है और मिथ की वजह से वो स्विच कर लेते हैं, कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटी भी मिलती है तो स्विच हो जाता है।
हम्म। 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 राइट। एक डार्क साइड की बात करते हैं यूपीएससी की।
हम्म
डार्क साइड, जैसा कि हमने कई बार इस पर बात किया है कि सिलेक्शन रेशो बहुत कम है, सक्सेस रेशो बहुत कम है। डार्क साइड में अगर आप आज देखेंगे तो जितने भी स्टूडेंट एरियाज इंडिया के अंदर है, चाहे वो आईआईटी के लिए हो, चाहे वो सिविल सर्विस के लिए हो, कोटा ले लीजिए, इंदौर ले लीजिए, दिल्ली ले लीजिए, इन सारे स्टूडेंट एरियाज़ के अंदर आप देखोगे डिप्रेशन के केसेस, मेंटल हेल्थ के केसेस और साथ साथ में सुसाइडल केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
हम्म हम्म।
क्योंकि और मुझे इसका जब मैं ग्राउंड पे किसी एस्पिरेंट से, बच्चों से बात करता हूँ तो मुझे जो फील हुआ है वो ये हुआ है कि बच्चा एग्जाम को सीरियस लेने के साथ साथ अपनी खुशी से तैयारी करना छोड़ देता है, जिसकी वजह से बहुत एक्सट्रीम और एक्सटर्नल प्रेशर उनके ऊपर आ जाता है। सुसाइड केसेस इतने ज़्यादा एस्पिरेंट कर रहे हैं, इसके ऊपर आपका क्या ऑब्जर्वेशन और क्या ओपिनियन है और कैसे इसको रोका जा सकता है?
बेसिकली मैंने ये देखा कि कम्युनिकेशन सुसाइड का जो केस होता है, कम्युनिकेशन गैप होती है, है ना।
हम्म, ठीक है।
कम्युनिकेशन गैप होने से ही होता है।
हम्म,
अभी क्या हो रहा है जो मैंने बताया ना, अभी ये क्या होता है, एक सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस से भी प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो रहा है।
हम्म।
अच्छी अच्छी लाइफ देखते हैं हम बाकी लाइफों में, सोशल मीडिया में सब हैप्पीनेस ही दिखाते हैं, कोई भी अपना स्ट्रगल नहीं करता।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। नहीं दिखा रहा। हम्म।
तो उसको जब स्ट्रगल होता है, नेगलेक्टेड होता है और जो फेम नहीं मिलता है, तो वो अंदर अंदर डिप्रेस होता है।
हम्म।
उसमें सबसे बड़ा रोल होता है एक टीचर का भी।
हम्म। हम्म।
मगर हाँ, मैंने यही बोला है टीचर कैसे बात करे, 500 की भी स्टूडेंट पे तो बैठा हुआ है, किससे बात, हाँ 500 की बैच है तो कैसे बात करेगा, ठीक है ना।
हम्म। पाँच सौ के बैच है। हम्म।
तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है टीचर और फ्रेंड्स का। अगर टीचर और उससे कम्युनिकेशन होता है तो उसको मोटिवेट कर देता है।
हम्म। हम्म।
मैंने खुद से करा है कि मेरे भी टीचर थे, बड़ौदा सर को बोला था, मैं भी डिप्रेस था, मगर उनके कम्युनिकेशन से मुझे एकदम से एनर्जी आती थी।
हम्म। हम्म।
मतलब हारा हुआ इंसान प्री में रो रहा है, उसका फोर्थ अटेम्प्ट में नहीं लिखा, तो उन्होंने बोला लाइफ में तो क्यूट कर रहा है, तो भी मुझे मोटिवेट कर दिया उन्होंने।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
तो उस टाइम आपका मेंटर, आपका टीचर से बातचीत होनी चाहिए उस लेवल के प्रिपरेशन पे।
हम्म।
उसमें पेरेंट्स का रोल बहुत कम हो जाता है कि पेरेंट्स नहीं समझ सकते कि इस टाइम में हमारे को क्या प्रेशर आ रहा है।
हम्म। हम्म।
जैसे आप हैं, आप इसको ब्रॉडकास्ट को कर रहे हैं, आपसे कोई बच्चा बात कर सकता है, मैं हूँ, मेरे से कोई बात कर लेगा, तो हम उसको सोल्यूशन बता सकते हैं। कोई लाइफ का अंत करना सोल्यूशन नहीं है।
हम्म।
अगर नहीं हुआ, माना हम नहीं होता सिलेक्शन नहीं होता, मेरा भी नहीं हुआ, तो मैं अफसोस नहीं करा, मैंने मेरा लाइफ में बड़ा खुश हूँ कि मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ है, हमने ट्राई तो किया, और उसके से भी ज़्यादा खुश हूँ कि मेरा ज्ञान तो प्राप्त हुआ, एटलीस्ट हम अच्छा काम तो कर रहे हैं, अच्छी शिक्षा तो दे रहे हैं, भले एक को दें, वही हमारा सोशल वर्क काम था।
हम्म। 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 हम्म।
आज भी हम सोसाइटी के लिए सोशल ही काम कर रहे हैं, है ना।
करेक्ट है। हम्म।
तो वो मोटिवेशन बच्चों को सिखाना चाहिए, आ-, आपकी इच्छा क्या थी काम करना, वो आगे भी मिलेगी, और कोई हार नहीं जाता है, पहला फेलियर से कोई हार नहीं जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लाइफ में आप बेस्ट कर रहे हैं, आपने भी तैयारी करी थी, आप नहीं, और आज देखो आप कितने लोगों को गाइड कर रहे हैं।
हम्म।
तो failure is not a full stop होता है, है ना।
हम्म।
फेलियर से मैं तो बोलता हूँ बच्चे से, आदमी सक्सेस से सीखता नहीं है, फेलियर से सीखता है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
आप सक्सेस हो जाते हैं ना तो आपकी कमी को पता नहीं लगता है, फेलियर होने से आपको पता लगता है आप में सुधार आता है।
हम्म।
तो फेलियर को नेगेटिव नहीं लेना चाहिए, पॉजिटिव है वो भी। वहीं से डिप्रेशन आता है, वहीं से आप मैच्योरिटी भी आती है। डिप्रेशन आता है तो मैच्योरिटी भी आती है, उससे बाहर निकलोगे तो आप सबसे मैच्योर निकलते हो।
हम्म।
आ कोई आदमी को डिप्रेशन ही नहीं आया, वो कहाँ से मैच्योर हो पाएगा, वो आपकी परिस्थिति कैसे समझेगा। तो फेल को आप बिल्कुल इतना नेगेटिव मत लिया करो, वो भी कुछ ना कुछ देके जाती।
हम्म। हम्म।
मुझे तो बहुत पॉजिटिव लगता है कि फेल से ही आप कुछ सीखते हो।
हम्म। उभरते हो। हम्म।
सक्सेस आपकी फेल को छुपाती है।
हम्म।
आप अच्छा खेल रहे हो, विराट कोहली करोगे, शॉट गलत उठा दिया, कहीं भी चल गया, मगर उसने शतक मार दिया तो उसको ये देखा नहीं तो उसने शॉट कैसे लगाया।
हम्म।
और जिस दिन वो जीरो पे आउट होता है तो उसको पता था यार शॉट बहुत गलत करा है, वो इंप्रूव करेगा आप।
हम्म।
तो मेरा
करेक्ट। अगर कोई व्यक्ति, कोई एस्पिरेंट इस पॉडकास्ट को अब तक देख रहा है और अगर वो अपनी लाइफ के उस डाउन मोमेंट पे है जहाँ उसको लगता है कि अब मैं इसके आगे उठ पाऊंगा या नहीं पाऊंगा, उस एस्पिरेंट के लिए आपका क्या मैसेज होगा?
उसके लिए एक बार मेरे से भी कांटेक्ट कर लो आप, है ना।
हम्म।
काउंसलिंग को, ऐसे कोई काउंसलिंग नहीं है बेटा कि एक बार आप बताओगे तो फिर प्रॉब्लम समझ में आएगा, और ऐसा नहीं कर सकते हो तो ये भी सोचना कोई कोई डाउनफॉल जीवन में कभी नहीं रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हब का अप एंड डाउन है, ये प्रकृति का नियम है, है ना।
हम्म।
राजा बने भी थे, राजा ख़त्म भी होंगे, गवर्नमेंट बनती है, गिरती भी है, तो आपका भी डाउनफॉल हुआ।
हम्म।
बस ये रखो कि हार्ड वर्क करो, कहीं ना कहीं तो आप वापस से उठोगे। बस उस काम को करते चलो, कंटिन्यू काम कर दो, आता है डाउनफॉल। और डाउनफॉल और अपवर्ड नहीं आता तो हैप्पीनेस और दुखी, दुख नहीं होगा और खुशी नहीं होगी, तो खुशी का अनुभव कैसे करोगे?
हम्म।
जब आप दुखी रहते हो तो ही खुशी का अनुभव करते हो। दुख होना भी जरूरी है, दुख नहीं होता है।
हम्म।
आपने देखा ना किस बच्चे को, अब एक, एक, एक स्टडी आई थी बैंगलोर की, एक बच्चे ने, 11 साल के बच्चे ने सुसाइड कर लिया।
हम्म।
क्यों सुसाइड कर लिया? क्योंकि उसकी मम्मी ने उससे रिमोट छीन लिया था और ऊपर जाके उसने सुसाइड कर लिया। तो उसमें एक पूरा बैठा था पूरा साइकोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उसको आज तक उसके पेरेंट्स ने ना नहीं बोला था।
हम्म।
आया ना आप?
हम्म।
यही होता है, दुख होने से आदमी और मैच्योर होता है। यूँ मत सोचो आपको दुख हो रहा है, डाउनफॉल आ रहा है, ये आपको और मजबूत कर रहा है, आगे और बड़ा वॉरियर बना रहा है। लाइफ के अंदर आप इतने बड़े वॉरियर बन जाओगे कि आप हिल नहीं सकते हो, है ना।
हम्म। करेक्ट।
जैसे अभी मुझे बड़ा एग्जाम्पल लगता है राहुल गांधी का, इतनी बार तो कोई भी फेल नहीं हो सकता जितनी बार हुआ, मगर आप इंप्रूवमेंट देखो, आप
हम्म। हम्म।
पहले का इंप्रूवमेंट और आज का इंप्रूवमेंट देखो, हो रहा है।
करेक्ट।
तो इससे सीखो। मैं सब जने से सीखता हूँ, नेता से, बैट्समैन से, सबसे। कोई भी फेलियर नहीं होता।
हम्म।
फेलियर से अगर कंटिन्यू जो लड़ता है वही वॉरियर बनता है, या तो वो क्विट कर देगा या वॉरियर बनेगा।
हम्म।
तो इसको भी एक सुखन आनंद लो, दुख का टाइम है, ये भी निकल जाएगा, सब बेस्ट होता है।
हम्म।
आज हम भी हैं, आप भी हैं, हम जब हम वहाँ बैठे हुए तो सोचते अगर हम क्विट करते तो ये पता ही नहीं लगता, है ना।
हम्म। करेक्ट है।
एक समय अच्छा आता है।
हम्म। राइट। कंक्लूडिंग दिस पॉडकास्ट, मुझे बात करना है शक्ति इंस्टीट्यूट के बारे में कि इस इंस्टीट्यूट से, क्योंकि मैं भी पढ़ा हूँ, मैंने आपका पढ़ाने का तरीका देखा है, पर मैं चाहता हूँ कि आ, ऐसे एस्पिरेंट जो इस वक्त इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं, अगर शक्ति इंस्टीट्यूट में किसी को एडमिशन लेना है, क्या डिफरेंट है और क्यों किसी को शक्ति इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए?
हम्म हम्म हाँ, जैसे मैंने आपको बताया कोचिंग की बहुत कमियां बताई, है ना, कि बेसिकली आप फोकस नहीं करते हो बच्चों पे, सिलेबस नहीं समझाते हो, आप कम्युनिकेशन नहीं रखते हो बच्चे से।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने सीधे कोचिंग को ही, खुद कोचिंग है मगर मैं क्रिटिज्म करूँ, मगर मैंने अपना कोचिंग का पूरा फॉर्मेट चेंज कर रखा है, है ना।
हम्म। ठीक है।
मैं थर्टी स्टूडेंट से ज़्यादा स्ट्रेंथ रखता ही नहीं हूँ, है ना, और मैं उतना ही एडमिशन लेता हूँ जिससे मेरा कम्युनिकेशन बच्चे से डायरेक्ट बना रहे हैं, जो मेरे को वन टू वन जान सकें।
ओके। हम्म।
और हम मतलब मेरा पर्सनल है बच्चों से, उस उतने कई लोगों का मेरा सबसे बड़ा है कि किसी का फ्यूचर बर्बाद नहीं करना है।
ठीक है। हम्म।
जैसे मैं आज बड़ी कोचिंग को कोस रहा हूँ, मेरे को मनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइम, मेरा सपना, मेरा ड्रीम।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
मनी ले लो, और मनी लेके वो मेरी कोचिंग मुझे कल से बोल देती कि मैं पढ़ाता नहीं तो फिर भी मैं खुश था।
हम्म।
मनी कमा जा सकती है मगर सपना, आपके ड्रीम और टाइम वापस नहीं आता। तो हमारी कोचिंग में हम यही ध्यान रखते हैं कि बच्चे का ड्रीम और टाइम कभी बर्बाद ना हो। दूसरा, मैंने सबसे ज़्यादा कोई फोकस करा है करंट अफेयर पे, तो मैं लाइव करंट अफेयर में क्लासेस पढ़ाता हूँ।
ओके।
ठीक है।
उसे ऑनलाइन नहीं दे पाते हैं क्योंकि वो वर्डों का खेल इधर से उधर हो जाता है, है ना, तो उसको खुल के बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें हमारा डिस्कशन चलता है बच्चों पे उस टॉपिक पे, तो वो उनसे मैं सवाल पूछता हूँ उस न्यूज़ के बारे में, फिर उनका व्यू क्रिएट करते हैं।
हम्म।
तो मतलब वो डिस्कशन से धीरे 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 व्यू क्रिएट होता है।
ठीक है।
एकदम से बच्चा अगर लेफ्टिस्ट और राइटिस्ट है तो एकदम से नहीं आएगा, उसको रीज़न बताना पड़ेगा कि ये चीज़ क्यों ख़राब है और ये चीज़ क्यों।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो वो डिबेट होना बहुत ज़रूरी है क्लास के अंदर।
हम्म।
और ये कोई वाला वो नहीं है कि जो मैंने बोल दिया वो सही है, आपकी तरफ से आप भी मुझे काउंटर करो, जब ही हम सही करेंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म।
फिर तीसरा है, हम सिक्स की एनसीईआरटी से पढ़ाते हैं, है ना, बिल्कुल बेसिक से, कि जो हमारे इंदौर में जो बच्चे आते हैं, मैंने विलेज के बोला जिनको कुछ भी नहीं आता है, तो मैं उसको बिल्कुल जीरो से समझता हूँ।
ठीक है।
सिक्स से नीचे कुछ नहीं होता है, वहीं से अगर हम न्यू बनाएंगे बच्चा सॉलिड हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसका ट्रिक भी अलग होता है, एनसीईआरटी आपने पढ़ी होगी, मगर हम पढ़ाते हैं उसका वही एग्जीक्यूटिव करना सिखाते हैं, एग्जीक्यूशन मतलब उसका इंप्लीमेंटेशन करना चाहिए।
हम्म।
फिर आता है चौथा आंसर राइटिंग।
ठीक है।
मेरे यहाँ हर मंडे टू फ्राइडे के बाद सैटरडे को आंसर राइटिंग कंपलसरी है।
हम्म।
वैसे दो पेपर होते हैं, मगर मैं एक पेपर जरूर कराता हूँ, ट्वेंटी क्वेश्चन की जरूर कराने।
हम्म।
ये सब होने के बाद हम करंट अफेयर के टेस्ट बनाते हैं प्री के, उसको भी दिलवाते हैं।
हम्म।
फिर जैसे ही आपका प्री निकलता है तो मेंस की बैच अलग बनती है
ठीक है। हम्म। ठीक है।
और उसकी हिसाब की पढ़ाई अलग होती है। मतलब एक रिलेशन है, आपका सिलेक्शन हो या ना हो, हम आपके साथ हैं और हमेशा रहेंगे।
हम्म। ठीक है।
ये वाला ये। और इसमें क्या होता है, बच्चों को कॉन्फिडेंस भी होता है, डिप्रेशन भी आता है, तो वो हमारे काउंसलिंग से बढ़ता है। मैंने कहा ना, एक मेंटर ऐसा चाहिए कि इस प्रिपरेशन में अप डाउन बहुत होते हैं, है ना।
हम्म।
अभी हम इंदौर में काम कर रहे हैं तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि बच्चा यहाँ आई I T वाला नहीं, स्मार्ट बच्चा नहीं आता जैसे तो दिल्ली में आता है, और जो भी स्मार्ट बच्चा होता है वो दिल्ली चले जाता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
मगर हम मुझे एवरेज बच्चे मिल रहे हैं जो एक मिडिल क्लास के होते हैं, मगर मुझे खुशी है कि उनको निकालने की जब सबसे ज़्यादा खुशी मिलेगी कि क्योंकि मैं भी एक बिलो था, एवरेज बच्चों को निकालना सबसे अच्छा लगता है।
हम्म। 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 और आई थिंक कि उसकी ज़रूरत भी है इंदौर को आज।
तो उसको इंदौर को ज़रूरत भी है। और उसमें सबसे बड़ी मैंने देखा ना, बच्चों की ही गलती सबसे ज़्यादा हो जाती है। अगर आप सिलेबस नहीं कर रहे हो तो फिर आप कैसे ट्रस्ट करोगे।
हम्म।
तो मेरा केवल एक प्रोग्राम भी है कि मैं किसी बच्चों को अगर आता है तो उसे काउंसलिंग ज़रूर देता हूँ, जो मुझे नहीं मिली थी,
करेक्ट। हम्म।
कि मुझे कोई काउंसलर ही नहीं मिला था कि कैसे चूज़ करना है। तो मैं मैं कोचिंग से मतलब नहीं, आप ज्वाइन करो या ना करो, एक काउंसलिंग जरूर लो, काउंसलिंग करके लो कि जो आपको सही और गलत बता सकता है।
हम्म। हम्म। समझ
तो मैं काउंसलिंग तो फ्री रखता हूँ सारे बच्चों के लिए, क्योंकि ये मुझे मालूम है इनिशियल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वो आज कहीं भी जाएगा मगर थोड़े दिन बाद मुझे ज़रूर याद करेगा कि एडवाइस तो सही दी है।
करेक्ट। हम्म।
तो ये चक्कर है।
Absolutely right. All right, thank you so much Harsh sir, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके। आई आई फील हर एस्पिरेंट जो इस पॉडकास्ट को देख रहा है बहुत कुछ इंसाइट्स और बहुत कुछ चीज़ें वो अपनी लाइफ में सीख लेगा यूपीएससी के बारे में।
काफ हाँ।
आपके साथ फ्यूचर में हमको और भी कई सारे पॉडकास्ट करने हैं related to UPSC civil services, ताकि बच्चों को या एस्पिरेंट्स को इन्फॉर्मेशन जाती रहे। आपका एक्सपीरियंस Indian Aspirant Show पे कैसा रहा?
मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है आपके साथ, क्योंकि मेरे को मालूम है ये ब्रॉडकास्ट में जो बातें निकालने वाले तो आप ही निकाल सकते थे, क्योंकि आपका है कि आप ओरिजिनल बातों पे काम कर रहे हो। आपके काम देख के मुझे बहुत अच्छा लगा और आपने जो एस्पिरेंटों के लिए वो जो कर रहे हो ये बहुत सबसे बेस्ट है। मैं तो कह रहा हूँ कि कोई भी एस्पिरेंट को कहीं भी ज्वाइन करने से पहले आपके शो को ज़रूर देखना चाहिए, पाँच दस वीडियो, तो उसको पूरी लाइफ का क्लियर हो जाएगा। तो मैं को भी बहुत आभारी हूँ कि इतने बड़े अच्छा एस्पिरेंट वाले शो पे, आई ए एस एस्पिरेंट पे मेरे को आपने इनवाइट किया।
Thank you so much, it means a lot to me. बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करके। Thank you so much for joining us on Indian Aspirant Show.
Thank you.
Thank you so much audience for watching this podcast till the very end. I hope UPSC के बारे में आपको स्क्रैच से लेके, स्टार्ट से लेके एडवांस लेवल की कई सारी चीज़ें इस पॉडकास्ट में मिली होगी। अगर कुछ चीज़ें ऐसी लग गई है कि जो भी अभी आपको नहीं क्लियर हो पाई है, कमेंट सेक्शन में हमको ज़रूर बताइए, हम वापस से ऐसे पॉडकास्ट और लेकर आएंगे। साथ ही क्या चीज़ आपको पसंद आई है पॉडकास्ट के बारे में वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ताकि उन पर हम और स्ट्रांगली और, और अच्छी बातें कर पाएँ। मेक श्योर कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और हर एस्पिरेंट के साथ ज़रूर शेयर करें जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है। Thank you so much once again for for watching this podcast till the very end.